तो यहां पे बच्चों सबसे पहले हम बात करते हैं त्रिकोणमितीय फलन। त्रिकोणमितीय फलन में अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले बच्चों त्रिकोणमितीय सर्वसम्मिकाएं, यहां पे बच्चों क्या आएगा, त्रिकोणमितीय अनुपात एवं सर्वसम्मिकाएं। ध्यान रखिएगा बच्चों, ये चीज हम पढ़ने वाले हैं, ट्रिग्नोमेट्री रेशियो एंड आइडेंटिटीज। ये पूरा का पूरा किसमें आएगा, त्रिकोणमितीय फलन में आएगा, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस में आएगा, ठीक है। इसके बाद बच्चों मैंने आपको बताया था कि हम त्रिकोणमितीय समीकरण, त्रिकोणमितीय को पूरा किसमें पार्ट है, चार पार्ट में डिवाइड किया है। इसके बाद आएगा बेटा त्रिकोणमितीय समीकरण। अब यहां पे ये भी बात करूंगा कि यहां से कितने प्रश्न आपके आते हैं। त्रिकोणमितीय समीकरण, ओके। इसके बाद बच्चों यहां पे आ जाता है एसओटी, त्रिभुजों के हल, सॉल्यूशन ऑफ ट्राइंगल। इसके बाद आ जाता है बच्चों आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन। अब अगर मैं इन चारों की बात करूं, पूरे त्रिकोणमिति की बात करूं, तो यहां से बच्चों आपके तीन प्रश्न उठते हैं, ठीक है। दो प्रश्न कहां से आते हैं, इन तीन टॉपिकों में से। इन तीन टॉपिकों में से बेटा दो प्रश्न डेफिनेटली आने आने हैं। अब वो दो प्रश्न बच्चों इस बार जो 2022 में आए थे वो ऊपर से आए थे, ठीक है। चलिए, वेरी गुड सर। जनरल के स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज के लिए कितने से होता है? अब बेटा वो तो आपको 120 मार्क्स पे भी मिल सकता है स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज, ओके ना। अगर आपकी परसेंटाइल 90 परसेंटाइल है, वो डिपेंड करता है कि कॉलेज की क्या वैल्यू है, ठीक है ना। स्टेट गवर्नमेंट इसका मतलब ये नहीं है कि कोई से भी हम कॉलेज की बात करें, ओके बच्चों। जो बढ़िया कॉलेज होगा स्टेट का तो उसकी परसेंटाइल थोड़ी हाई जाएगी, वरना 90 85 परसेंटाइल पे भी आपको स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, ओके। हाँ बेटा पीडीएफ बिल्कुल डल जाएगी। सभी बच्चों से कहना चाहूंगा कि बेटा यहाँ पे पीडीएफ बिल्कुल डल जाएगी, डोंट वेरी। चलिए तो यहाँ पे बच्चों इस चैप्टर के प्रोग्रेस की बात करें, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि त्रिकोणमितीय फलन, यहां पे बच्चों हम बात करेंगे त्रिकोणमितीय फलन की। त्रिकोणमितीय फलन में हम क्या-क्या पढ़ते हैं जल्दी से बताइए। तो ये कंसेप्ट अगर हमें आते हैं, इसका मतलब इस चैप्टर के बारे में हमने पूरा पढ़ लिया है और हम इसमें से प्रश्न कर सकते हैं। एक बात बच्चों और बता दूं, यहां से अगर प्रश्न आता है तो आपको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहां से 100% चांस होते हैं कि हम सही करके आए प्रश्न को, क्योंकि काफी आसान प्रश्न आएगा। और 2022 में भी बच्चों आगे आ, आया था, मतलब आसान आया था। सर आप जब चैप्टर खत्म करेंगे तो ब्रेक दीजिएगा दो के आसपास। हाँ बच्चों बिल्कुल दे दूंगा, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल दे दूंगा बच्चों।
तो यहाँ पे सारे बच्चे बिल्कुल रेडी हैं यार, मतलब थक तो नहीं गए हो ना तुम, थक तो नहीं रहे हो ना कि सर अब तो बिल्कुल थक गए सर और अब तो सर हमसे नहीं हो पाएगा वगैरह ये सब, ऐसा तो नहीं है ना यार, पढ़ने की इच्छा है ना सबकी। चलिए तो सबसे पहले बच्चों मैं आपको बताऊंगा त्रिकोणमितीय अनुपात और इसमें से कुछ बेसिक जो फॉर्मूले बनते हैं उसके बारे में भी बताऊंगा। कभी-कभी उसमें क्वेश्चन आ जाता है और वो क्वेश्चन भी करवाऊंगा, ठीक है ना। इसके बाद बच्चों हम देखेंगे कोणों के मापन की पद्धतियां, जैसे डिग्री हो गया, रेडियन हो गया या ग्रेड हो गया, ये सब बच्चों हम यहाँ पे देखने वाले हैं। अगर आपको फॉर्मूला भी बेटा पता है ना तो कहीं ना कहीं आप गणित में पंद्रह क्वेश्चन तो करके आ सकते हो, और फॉर्मूला और आपको कंसेप्ट थोड़ा बहुत आता है तो ओके। इसके बाद बच्चों आता है त्रिकोणमितीय फलनों के महत्वपूर्ण सूत्र। काफी सूत्र होते हैं बेटा त्रिकोणमितीय फलन में, तो उन सभी सूत्रों पर हम यहाँ पे ध्यान देंगे। रेडी है, सारे सूत्र देखने वाले हैं। इसके बाद आता है बेटा प्रतिबंधित त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं, ठीक है। कुछ यहाँ पे ऐसी त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं होती है जिसमें एंगल ए प्लस बी, अगर A plus B plus C बराबर पाई हो और ये ए बी सी क्या हो, त्रिभुज के कोण हो, तो फिर बेटा कुछ फॉर्मूले बनते हैं, वो फॉर्मूलों पे भी हम यहाँ पे बात करेंगे। ओके, इसके बाद बच्चों व्यंजकों के जो भी आपके त्रिकोणमितीय व्यंजक होंगे उनके अधिकतम और न्यूनतम मान कैसे देखते हैं, इसके बारे में भी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले बेसिक से स्टार्ट करते हैं, बेसिक से फिर हम थोड़ा अच्छे लेवल पे ले जाएंगे चीजों को, ठीक है ना। बेसिक से बिल्कुल स्टार्ट करेंगे। तो बच्चों आप सबको पता है कि त्रिकोणमितीय अनुपात कौन-कौन से होते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो त्रिकोणमितीय का मीन्स क्या होता है ये सबको याद है। जब बच्चों किसी त्रिभुज में हम कोणों और भुजाओं के मध्य संबंध को देखते हैं देन उसमें हम क्या बोलते हैं, त्रिकोणमितीय अनुपात। सब बच्चों को पता है। अगर कोई त्रिकोणमितीय अनुपातों की बात करें तो यहाँ पे साइन थीटा होता है, साइन थीटा बराबर होता है बेटा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। लेकिन इसके लिए बच्चों आप ये ध्यान रखिएगा कि एंगल जरूर मेंशन करिएगा। अगर थीटा ये है तो परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, और अगर बच्चों मैंने थीटा ये ले लिया तो परपेंडिकुलर आपका ये बनेगा। ये ध्यान रखना, इसमें बच्चे काफी गलती करते हैं। ये बेस हो गया और ये क्या हो गया, हाइपोटेनियस। तो ये जो छह त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं सबको पता है, इसमें किसी को कोई डाउट, किसी को कोई समस्या, किसी को कोई दिक्कत नहीं। साइन थीटा होता है, यहां पे कॉस थीटा बराबर base upon hypotenuse, tan theta बराबर क्या हो जाएगा बेटा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। और इसी तरीके से बेटा इनके बाई होते हैं, जैसे साइन का अगर मैं बा, बात करूं, साइन का बाई कौन होता है बेटा, कॉसेक होता है। अब कॉसेक थीटा क्या होता है, साइन का उल्टा होता है, तो ये हो जाता है हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर। अब यहाँ पे कोस का बेटा उल्टा क्या होता है, सेक होता है, तो सेक थीटा बन जाता है आपका हाइपोटेनियस अपॉन बेस। और इसी तरीके से बेटा टेन थीटा का उल्टा क्या होता है, कोट थीटा, ये बन जाता है आपका बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो ये सिक्स त्रिकोणमितीय अनुपात होते हैं और सारी की सारी जो त्रिकोणमितीय समीकरण की बात करूं या फिर त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाओं की बात करूं, सब इसी पे टिकी हुई है, ठीक है। अब यहां पे हम ये भी जानते हैं कि बेटा साइन थीटा का जब मैं उल्टा करता हूं तो साइन थीटा का उल्टा कितना हो जाता है बेटा यहां पे, कॉसेक थीटा। इसका मतलब मैं ये बोल सकता हूं कि कभी अगर मेरे पास साइन और कॉसेक दिया हुआ हो तो मैं इसको simple sine theta into cosec theta, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, वन लिख सकता हूं। मतलब साइन को साइन को कॉसेक से कैंसिल कर सकता हूं इजीली। इसी प्रकार से बच्चों यहां पे मैं बताना चाहूंगा आपको कि साइन कॉसेक की वैल्यू वन होती है। अगर मेरे पास कॉस हो, कॉस थीटा का व्युत्क्रम कितना होता है बेटा, सेक थीटा, सेक थीटा। और यहां पे cos theta into sec theta equals to कितना हो जाता है, वन। और इसी तरीके से बच्चों अगर यहां पे मैं बात करूं टेन और कोट की, तो tan theta equals to one upon cot theta, और टेन और कोट आपस में कैंसिल आउट होके कितना बनाते हैं बेटा, यहां पे वन बनाते। मतलब टेन थीटा कोट को हमेशा कैंसिल करेगा, ठीक है ना। अब बेटा यहां से बेसिक्स से हम कुछ चीजें उठाएंगे, ठीक है ना। मेरे को पता है कि किस तरीके से क्या चीजें करनी है, ध्यान रखिएगा। हमारे पास बेटा पूरा, मैं जब तक यहां से नहीं जाऊंगा जब तक आपको पूरा त्रिकोणमिति का एक एक कंसेप्ट सिखा के नहीं जाऊं, पूरा पूरा बच्चों रिवाइज होगा यहां पे, हर एक चीज रिवाइज होगी, बस आप ये ध्यान रखिएगा। इसीलिए मैं कहूंगा ज्यादा से ज्यादा बच्चों को शेयर करो। ऐसे काफी बच्चे होंगे जो भूल गए होंगे त्रिकोणमितीय, क्योंकि त्रिकोणमितीय पढ़ते हैं साल के स्टार्टिंग में और अभी आपका बिल्कुल एंड हो गया। तो ये बच्चों ठीक है, सारी चीजें ध्यान रखिएगा। इसके बाद बच्चों यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे कि सर्वसमिका। बच्चे सर्वसमिका का मतलब नहीं समझ पाते हैं। आपको पता है बेटा त्रिकोणमितीय सर्वसमिका हम सिर्फ इतना जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन होती है। सेकंड अगर मैं सर्वसमिका की बात करूं तो आधे बच्चे नहीं बता पाएंगे, आधे बच्चे उसका फॉर्मूला नहीं बता पाते। क्यों नहीं बता पाते? क्योंकि बच्चों रटते हैं। अगर बच्चों यहां पे मैं कोस स्क्वायर का डिवाइड कर दूं दोनों तरफ, अगर मैं कोस स्क्वायर का डिवाइड कर दूं तो यहां पे one plus tan square theta बराबर क्या बनता है बेटा, सेक स्क्वायर थीटा।
ठीक है। अब बच्चा यहां से अगर मैं आपसे पूछूं क्या इसको मैं आगे भी कुछ कर सकता हूं क्या, तो यहां पे आप बोलोगे sir sec square theta minus का टेन स्क्वायर थीटा बराबर कितना होता है वन। और आपको बच्चों यहां पे मैं बताना चाहूंगा sec theta plus tan theta बराबर बच्चों यहां से कितना हो जाएगा, sec theta plus tan theta बराबर कितना हो जाएगा one upon sec theta minus का टेन थीटा। मतलब सेक प्लस टेन है, अगर मुझे यहां पे माइनस का चिन्ह चाहिए हो तो मैं इसका क्या कर दूंगा बेटा, व्युत्क्रम कर दूंगा। ध्यान रखना क्या कर दूंगा मैं, व्युत्क्रम कर दूंगा, हमेशा ध्यान रखना। Sec square theta minus tan square theta बराबर वन। ये बेटा यहां पे इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर सेक थीटा प्लस का टेन थीटा है, अगर मुझे नेगेटिव की जरूरत हो तो मैं यहां पे वन अपॉन क्या कर दूंगा, सेक थीटा माइनस का टेन थीटा। ये बच्चों को याद ही नहीं होता है वहां पे क्वेश्चंस में, ठीक है। तो one plus tan square theta, चलो ये भी हो गया। अब बच्चा यहाँ पे थर्ड की अगर मैं बात करूं तो थर्ड तो बच्चों को याद ही नहीं होगा, आधे बच्चे भूल जाते हैं। तो यहाँ पे बेटा थर्ड को याद करने की जरूरत नहीं है, आपको क्या करना है यहाँ पे सिर्फ साइन स्क्वायर थीटा का भाग दे दो। साइन स्क्वायर थीटा का भाग दे दिया तो one plus cot square theta और one upon sine square theta क्या हो जाएगा बेटा, कॉसेक स्क्वायर थीटा। अब आपको पता है यहाँ पे इसको हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे इसको लिख सकते हैं cosec square theta minus cot square theta बराबर वन। अब इसको बच्चों हम यहाँ पे सोल्व करेंगे तो हम बोल सकते हैं कि cosec theta plus cot theta बराबर कितना हो जाता है बेटा, वन अपॉन में कॉसेक थीटा माइनस का कोट थीटा। तो ये काफी जगहों पे बच्चों यूज हो सकते हैं, किसी भी प्रश्न में यूज हो सकते हैं, ठीक है, किसी भी प्रश्न में यूज हो सकते हैं। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। तो one plus cot square theta बराबर कितना हो जाता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा, और कॉसेक माइनस कोट थीटा बराबर लिख सकता हूं एक बटे कॉसेक प्लस कोट थीटा। ये नेगेटिव और पॉजिटिव बेटा ये व्युत्क्रम होते हैं, ध्यान रखना। पॉजिटिव और नेगेटिव क्या होते हैं, व्युत्क्रम होते हैं। अब यहां तक भी हम पढ़ लेते हैं, लेकिन हमें कुछ चीजें नहीं आती है, इस वजह से हमसे प्रश्न नहीं होते हैं, ठीक है ना। अगर बच्चों यहां पे मैं आपसे पूछूं अब साइन की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा, क्या बच्चों इसका फॉर्मूला जानते हो सारे बच्चे? क्या इसका फॉर्मूला जानते हो बेटा? Cos square theta plus sine square की पावर फोर थीटा, मतलब पावर फोर थीटा। तो यहां पे बच्चों आपको पता है ये कितना हो जाएगा? कोई भी नहीं जानता।
सर पहचाना? अरे बेटा सभी बच्चों को पहचानता हूं, सभी बच्चे हमारे ही बच्चे हैं, ठीक है ना, ऐसा नहीं है कि कोई वो है। पहले इस पे ध्यान दे लो बेटा, आपको भी बताना है। वन होता है, अरे बेटा क्या कर रहे हो, वन के बाद भी मैंने कुछ लिखा है, माइनस वन माइनस कितना लिखोगे, two sine square theta into cos square theta. ये होता है बेटा साइन की पावर फोर थीटा कोस की पावर फोर थीटा का फॉर्मूला। ये होता है बेटा फॉर्मूला साइन की पावर फोर थीटा कोस की पावर फोर थीटा का formula one minus two sine square theta cos square theta. चलिए ये भी हो गया। इसके बाद बेटा साइन की power six theta plus cos की पावर सिक्स थीटा। अब सिक्स वाली भी आइडेंटिटी आती है, प्लस नहीं होता बेटा माइनस होता है, ध्यान रखना। वन माइनस अभी बताऊंगा, ठीक है ना, इसको भी कंसेप्ट को क्लियर करूंगा, हाँ प्रूव्ड भी करूंगा बेटा, टेंशन मत लो शामू बेटा, प्रूव्ड करो। लास्ट टाइम पे बेटा प्रूव्ड करवा रहे हो इसको, प्रूव्ड करो सर, प्रूफ नहीं सर, प्रूव्ड करो, प्रूव्ड। अरे यार बच्चों लास्ट टाइम पे प्रूव्ड करूंगा ना एक एक चीज को, तो पूरा हो जाएगा तुम्हारा IIT JEE का पेपर प्रूव्ड। वेरी गुड बेटा, सबका गलत है, मनोज सरोज सबका गलत है। साइन की power six theta plus cos की पावर सिक्स थीटा का आपका फॉर्मूला नहीं पता है बेटा। ये होता है one minus three sine square theta into cos square theta, इतना सा था। अब कभी जैसे ये आ जाते हैं ना तो बच्चे वहां पे क्या हो जाते हैं, हपके बक्के रह जाते हैं कि सर ये क्या है, सिक्स तो आपने पढ़ा ही नहीं था। वेरी गुड आनंद प्रजापति, बहुत ही बढ़िया। अब जैसे बच्चों यहाँ पे अगर मैं बात करूं प्रूफ की, एक बच्चे ने कहा बेटा ये करवा रहा हूं लेकिन एक एक प्रूफ नहीं करवाऊंगा, इतना टाइम नहीं है हमारे पास, ध्यान दीजिए सभी बच्चों को पढ़ाना है, ओके। तो यहाँ पे बेटा साइन की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा, इसको बेटा हम क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा का whole square cos square theta का होल स्क्वायर। यहां पे बेटा two sine square theta into cos square theta minus का two sine square theta cos square theta, plus कर दिया बेटा और माइनस कर दिया, plus two sine square theta cos square theta और minus two sine square cos square theta. यहां पे बच्चों इसको क्या लिख सकता हूं मैं, sine square theta plus cos square theta का होल स्क्वायर माइनस का क्या बचा, two sine square theta cos square theta. इसकी वैल्यू बच्चों यहाँ पे कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। इसकी वैल्यू वन हो गई तो वन माइनस का कितना हो जाएगा, two sine square theta into cos square theta. क्या बच्चों ये समझ में आया, ये प्रूव्ड, ठीक है।
ठीक है। तो ये बच्चों आपको चीजें आनी चाहिए, ये अगर हमें नहीं आती तो हम इस तरीके के क्वेश्चंस नहीं कर पाते। अब यहां पे ये क्वेश्चन देखो, अब ये क्वेश्चन बच्चों यहां पे काफी बार पूछा गया है। क्वेश्चंस की अगर हम बात करें तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या आएगा। टू साइन की power six theta plus cos की power six theta minus three sine की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा और यहां पे बेटा प्लस का वन। तो यहां पे बच्चों ये क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। हाँ बिल्कुल बेटा, जिसको प्रूफ करना नहीं आता या जिसको ये कंसेप्ट, और अगर जिसको प्रूफ करना नहीं भी आता ना तो अब अब छोड़ दो यार, अब नहीं कर सकते हो। अगर एक एक कंसेप्ट को प्रूफ करने बैठोगे तो बेटा आपका जेई तो नहीं निकल पाएगा, ये तो मान लो। अब बच्चे उसके लिए पढ़ें कि यार हम जेई में बेहतर स्कोर कितना कर सकते हैं। हमारी पहले अगर 56 परसेंटाइल थी तो अब कैसे हम उसको 86 परसेंटाइल बना सकते हैं। ये बेटा रियलिटी है, ये आपसे कहना चाहूंगा बेटा रियलिटी है बिल्कुल, ठीक है। चलिए यहां पे बेटा स्क्वायर था, ठीक है ना, स्क्वायर होता है A square plus B square, यहां पे क्यूब का फॉर्मूला लग जाएगा। चलिए यहां पे बच्चों क्या बन जाएगा, ये साइन की power six theta plus cos की पावर सिक्स थीटा, जल्दी से बताइए आंसर कितना होगा। ये वन माइनस का three sine square theta into cos square theta. अभी अभी बेटा फॉर्मूला बताया था, माइनस का थ्री साइन की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा कितना होता है, जल्दी से बताइए। जीरो आ रहा है सबका आंसर, चलो देखते हैं जीरो आ रहा है क्या आ रहा है। तो यहां पे बेटा कितना हो जाएगा, one minus two sine square theta cos square theta plus का वन। तो यहां से बच्चों कितना हो जाएगा, ये हो गया टू माइनस का six sine square theta cos square theta, और यहां पे बच्चों कितना हो गया, माइनस का three plus six sine square theta cos square theta plus का वन। ये बेटा इससे कैंसल, यहां पे कितना आ गया ये, ये हो गया बेटा थ्री माइनस का थ्री बराबर जीरो, आंसर कितना हो गया ए। तो इस प्रकार के बच्चों अगर हमारे पास प्रश्न आ जाए तो हम कर लेंगे। त्रिकोणमिति अनुपात एवं सर्वसमिका पे थे, काफी आसान से प्रश्न है। आप अगर 22 का उठा के देखोगे पेपर बेटा तो वहां पे भी आपको इसके बहुत ही आसान से प्रश्न मिलेंगे। ओके चलिए जीरो आंसर। अब बेटा वक्र की बात करते हैं, ठीक है ना, त्रिकोणमितीय अनुपातों के वक्र, त्रिकोणमितीय अनुपातों के वक्र, त्रिकोणमितीय अनुपात बोल दो या त्रिकोणमितीय फलन बोल दो बेटा, दोनों एक ही बात है। त्रिकोणमितीय फलन भी वही होता है, त्रिकोणमितीय अनुपात भी वही होते हैं, ठीक है। साइन थीटा पहले परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस लिखते थे, लेकिन अब बेटा साइन थीटा लिखते हो। तो यहां पे बेटा सबसे पहले है साइन एक्स। मैं बताऊं ये वक्र क्यों लेके आया हूं? हाँ, मैं यहां पे वक्र लेके आया हूं प्रांत एवं परिसर बताने के लिए। तो चलिए बेटा यहां पे हम यही कर देते हैं, डायरेक्ट ही यही लिख देते हैं, त्रिकोणमितीय फलनों, त्रिकोणमितीय फलनों का, त्रिकोणमितीय फलनों का प्रांत वह परिसर, प्रांत वह परिसर। देखो बच्चों x क्या होगा, x मतलब होगा प्रांत, ठीक है ना। x का के जो मान होता है, x होता है बेटा हमारा प्रांत। अब इसका प्रांत किस पर निर्भर करेगा बेटा? अगर मैं आपसे प्रांत की बात करूं तो प्रांत आप देखो कि x अक्ष पर ग्राफ कितना बन रहा है बेटा, x अक्ष पर ग्राफ कितना बन रहा है मुझे इतना बता दो। x अक्ष पर देखो ये माइनस अनंत से कितना आ रहा है बेटा, प्लस अनंत, तो इसका जो प्रांत है वो कितना हो गया, रियल। साइन एक्स का बेटा प्रांत क्या होता है, x का वह मान जिसके लिए फलन सदैव परिभाषित हो, ठीक है ना, फलन परिभाषित हो, अनंत मान नहीं देता हो। x की वैल्यू बेटा साइन में कुछ भी रखूंगा ये हमेशा परिभाषित रहेगा। और यहां पे बच्चों बताना चाहूंगा, ये जो हमारे पास होता है, जो ग्राफ में ये बना हुआ है, ये बेटा क्या कहलाता है, ये परिसर कहलाता है। ये क्या होता है बेटा यहाँ पे परिसर, ये y पर, ये जो जितना भी देख रहे हो ना आप, ये y की वैल्यू, ये परिसर होता है। ये क्या होता है बेटा, परिसर, जितना ग्राफ y पर मूव कर रहा है। अब आप मुझे बताओ कि इसका परिसर कहां से कहां तक होगा? परिसर होगा y का मान, मतलब ये जो fx है, तो परिसर बच्चों यहां पे कहां से कहां तक आ रहा है, ग्राफ कहां से कहां तक मूव कर रहा है, रेंज, रेंज कितनी होगी बेटा, माइनस वन टू वन। रेंज कितनी होगी बेटा, माइनस वन टू वन। अब इसी तरीके से cos x का प्रांत बताओ, cos x का प्रांत x का मान बेटा रियल नंबर और इसका परिसर, इसका परिसर ये कितना हो जाएगा बेटा, माइनस वन टू वन, क्योंकि मुझे ग्राफ सेम दिख रहा है, सेम है नहीं बच्चों, ये जीरो से स्टार्ट होता है, ये जीरो से स्टार्ट होता है, ध्यान रखना। साइन जीरो का मान जीरो, पाई बाय टू का मान वन, थ्री पाई बाय टू का मान माइनस वन, पाई की वैल्यू जीरो। ये ग्राफ हमें वैल्यू तो पता है ना सभी बच्चों को, या वैल्यू नहीं पता है?
वेरी गुड, पता है सभी, चलिए बहुत ही बढ़िया। तो बेटा साइन एक्स का प्रांत क्या होता है? Real number. कॉस एक्स का प्रांत क्या होता है? रियल नंबर। और इनकी रेंज क्या होती है? परिसर माइनस वन से वन। इतना ध्यान रखना, दिमाग में इतना आना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आ जाता है बेटा टेन कोट सेक कोसेक्स। अब चारों ग्राफ मेरे आपको सामने लगा रखे हैं। आप मुझे बताइए बच्चों कि अगर मैं आपसे पूछूं टेन एक्स का प्रांत, टेन एक्स का प्रांत मतलब एक्स की वैल्यू, तो एक्स मतलब होता है या प्रांत मतलब होता है एक्स की वह वैल्यू जिसके लिए फलन परिभाषित हो। कहां कहां पर फलन परिभाषित नहीं हो रहा, पाई बाय टू पर, फिर पाई बाय टू, फिर three pi by two, minus pi by two, minus three pi by two, इन पर फलन परिभाषित नहीं है, क्योंकि यहां पर टेन क्या होता है? अनंत होता है। Tan x pi by two, three pi by two, ये जो विषम गुणज होता है ना, इस पे क्या होता है बेटा? अपरिभाषित होता है। तो यहां पे प्रांत में से आर तो लिखूंगा, लेकिन बच्चों इस विषम गुणज को two n plus one pi by two का विषम गुणज को क्या कर दिया मैंने? माइनस कर दिया। ये बन गया बेटा प्रांत। कितने बच्चों को समझ में आया? ऐसा तो नहीं कि सर क्या चल रहा है। वेरी गुड बच्चा, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया। सर आप ब्लैक पीपीटी में पढ़ाइए ना प्लीज। बेटा ब्लैक में काफी ज्यादा रिफ्लेक्शन होता है, काफी बच्चों के आंखों पे जोर पड़ता है। बच्चे ब्लैक पीपीटी को मतलब, मतलब ब्लैक कहते हैं, लेकिन ब्लैक काफी देर तक नहीं पढ़ पाते हैं, ठीक है। तो यहां पे बच्चों जहां जहां पे ग्राफ ब्रेक हो रहा है वो उसके प्रांत में नहीं आएगा, जहां जहां पर ग्राफ ब्रेक हो रहा है वो इसके प्रांत में नहीं आएगा। सिंपल सी बात है बेटा कि जहां पर फलन परिभाषित नहीं होता, जहां पर फलन का मान अनंत आता है वो उसके प्रांत में नहीं आता। मतलब यहां पे पाई बाय टू का विषम गुणज और जो एन होगा बेटा वो एन क्या होगा? इंटीजर, ठीक है। अगर मैं इसके परिसर की बात करूं बेटा तो इसका परिसर कितना होगा, y की वैल्यू कितनी होगी? जल्दी से बताइए बच्चों, यहां पे y का मान कितना हो जाएगा? सिंपल सी बात है, y की वैल्यू, अरे बेटा यहां पे माइनस अनंत से अनंत दिख रहा है ये। अगर मैं आपसे पूछूं ये बेटा कहां से कहां तक जा रहा है, ये कहां से कहां तक जा रहा है, ये जा रहा है बेटा माइनस अनंत से प्लस अनंत। तो यहां पे कहीं पे भी ब्रेक नहीं हो रहा, तो ये हो जाएगा इसका रियल नंबर, ठीक है ना। चलिए इसके बाद बेटा कोट की बात करूं तो कोट का प्रांत, अब कोट का प्रांत आप देखिए बेटा कोट कहां पर परिभाषित नहीं हो रहा, जीरो पर नहीं हो रहा, पाई पर नहीं हो रहा, टू पाई पर नहीं हो रहा। तो यहां पे पता है क्या हो जाएगा, आर में से क्या माइनस कर देंगे, एन पाई। और इसके परिसर की बात करें तो परिसर में बेटा कोई दिक्कत नहीं है, माइनस अनंत से ग्राफ कितना चल रहा है, प्लस अनंत तक चल रहा है, तो y की वैल्यू हो जाएगी बेटा रियल नंबर। ये बात कितने बच्चों को समझ में आई? एन पाई। क्यों बेटा एन पाई? क्योंकि यहां पे क्या है, कोट बटे कोट में क्या होता है, कोस बटे साइन, साइन एक्स बराबर जीरो, तो x बराबर कितना होता है बेटा एन पाई, ध्यान रखना। और अगर कॉस एक्स बराबर कॉस एक्स बराबर जीरो हो, अब ये चीजें बेटा आपको अभी बताऊंगा, सारी कंसेप्ट एक एक चीज क्लियर कराऊंगा, बस आप देखना कोट पाई, या अगर मैं यहां पे बोलूं कोट एन पाई पर वैल्यू कितनी होती है बेटा, अनंत होती है, ठीक है, अनंत या माइनस अनंत, अनंत या माइनस अनंत, मतलब ये परिभाषित नहीं होता। एन की वैल्यू क्या होती है, इंटीजर। यहां पे फलन क्या होता है, परिभाषित नहीं होता। क्या समझ में आया ये बात? सर डेढ़ सौ नंबर jee mains में एडवांस की तैयारी कर सकते हैं? हाँ बेटा बिल्कुल कर सकते हो, बिल्कुल डेफिनेटली कर सकते हो। तो यहां पे बच्चों tan x का प्रांत क्या निकला, tan x का प्रांत निकला r में से two n plus one pi by two को माइनस कर दिया, मतलब पाई बाय टू के जो विषम गुणज है वो इसके प्रांत में नहीं आता, परिसर इसका आर रहता है, रियल नंबर रहता है। कोट का भी परिसर रियल नंबर रहता है, बस ध्यान रखना यहाँ पे प्रांत क्या बन जाता है, आर माइनस का एन पाई। ओके, इसके बाद बेटा सेक की बात करते हैं। सेक का प्रांत बताओ बेटा कितना आ रहा है, कहां कहां पर परिभाषित नहीं हो रहा। अब बेटा मैं आपको डीप में ले जाऊंगा ना, डीप में ले जाऊंगा तो मतलब मैं यहीं पे अटक जाऊंगा, और मैं यहां पे अटकना नहीं चाहता बेटा। मैं डीप में ले जाऊंगा तो आपको समझा समझा के थक जाऊंगा, लेकिन आपको एक दिन में तो ये चीज समझ में नहीं आएगी। इसलिए आपको यहां पे ग्राफ के अकॉर्डिंग देखो कि अच्छा सर ग्राफ में जहां पे नहीं बन रहा वो इसका प्रांत है। अब यहां पे बेटा पाई बाय टू पर, यहां पे क्या हो रहा है पाई बाय टू पर, तो मैं प्रांत x belongs to r minus two n plus one pi by two, ये लो पाई बाय टू पर परिभाषित नहीं है, थ्री पाई बाय टू पर परिभाषित नहीं है, मतलब उसके विषम गुणज पर परिभाषित नहीं है। और अगर बेटा परिसर की बात करें यहां पे, अगर मैं यहां पे परिसर की बात करूं तो इसका परिसर बेटा y की वैल्यू कितनी होगी, y की वैल्यू कितनी होगी बेटा यहां से जल्दी से बताइए। माइनस अनंत से कितना आ रहा है, माइनस अनंत से माइनस वन आ रहा है, यूनियन वन से इंफिनिटी आ रहा है, ठीक है। यहां पे बच्चों माइनस वन से वन में फलन नहीं आ रहा, ग्राफ नहीं बन रहा। इसको मैं ऐसे भी लिख सकता था, आर माइनस वन से वन को हटा दो।
ये भी बच्चों परिसर को डिसाइड करेगा, ये भी किसको डिसाइड करेगा यहाँ पे, परिसर को। ये वाला हमें, ये वाला नहीं लेना। अगर मैं यहां पे बात करूं तो ये बच्चों यहां तक आ रहा है, ठीक है, और यहां पे ये नीचे तक जा रहा है, मतलब ये वाला पार्ट हमें नहीं लेना, बीच वाला माइनस वन से वन तक नहीं लेना, तो आर में से माइनस वन से वन हो गया। इसी प्रकार से बच्चों यहां पे बात करूं तो ये वाला पार्ट हमें नहीं चाहिए, ऊपर आ रहा है ग्राफ और यहां पे बेटा ये नीचे, ठीक है, ये इसके परिसर यहां यहां ग्राफ बन रहे हैं। अब चलो बात करते हैं हम किसकी, प्रांत एवं परिसर की। तो यहां पे बच्चों कोटेक्स का प्रांत क्या होगा, प्रांत x की वैल्यू। बेटा प्रांत में कौन सा मान डिफाइंड नहीं है, कहां पर ग्राफ नहीं बन रहा, ठीक है। अब बेटा इतना तो ग्राफ आपको आना चाहिए, सर नहीं दिख रहा, सर पता नहीं चल रहा ग्राफ, तो बेटा अगर नहीं आता तो आज भी नहीं आएगा। आपको यहां पे हम रिवाइज करवा रहे हैं बेटा, पूरा नहीं ऐसा है कि सर सारा पढ़ा दो आप तो एक ही दिन में दो साल का पढ़ा दो। यार मतलब आप सोच सकते हो बेटा कि आप अगर कहेंगे कि सर हमें तो ग्राफ एक एक जूम करके बताओ, यार तुम्हारा दिमाग खराब है, जूम करके अगर ग्राफ के बारे में बताऊंगा तो बेटा इन छह ग्राफों को ही समझाते हुए पूरा दिन निकल जाएगा। तुम थोड़ा तो सोचा करो कि तुम क्या बोल रहे हो। तो यहां पे एन पाई पर अब जैसे बच्चे ये रिप्लाई करते हैं ना, इसका मतलब होता है कि ये पढ़ने वाले बच्चे हैं। तो यहां पर बच्चों एन पाई पर ये परिभाषित नहीं हो रहा, तो आर में से क्या हटा दूंगा, एन पाई हटा दूंगा, क्योंकि यहां पे परिभाषित नहीं था। ये होता है बेटा कंसेप्ट कि टीचर बोले और बच्चा उससे पहले रिप्लाई करे। वेरी गुड देवा, बहुत ही बढ़िया। अभिषेक कुमार बहुत बढ़िया बेटा, एन पाई। और यहां पे परिसर की बात करूं तो बेटा परिसर क्या होगा, अब ग्राफ देखते ही मुझे परिसर बच्चों को बताना चाहिए कि हाँ सर ये इसका परिसर होगा। जल्दी से बताइए बेटा परिसर कितना आ रहा है, तो आप बोलोगे कि सर परिसर आ रहा है माइनस अनंत से स्टार्ट हो रहा है, y की वैल्यू माइनस अनंत से सर माइनस वन चला, फिर यूनियन वन से अनंत चला। इसको सर ऐसे भी लिख सकते हैं हम, y को r में से माइनस वन से वन को हटा दिया। ये बेटा आपके सारे जो त्रिकोणमितीय अनुपात थे सबके प्रांत परिसर बता दिए। अब इतना बेसिक आपको नहीं आता तो यार मतलब फिर मैं क्या ही बोलूं आपसे, क्या उम्मीदें रखूं कि आप जेई में कितनी परसेंटाइल लाओगे। फिर ये बच्चे वो होते हैं कि सर मेरे 9 परसेंटाइल आई है, सर मेरे 56 परसेंटाइल आई है, सर मेरे 40 परसेंटाइल आई है। अरे बेटा आएगी सही ना, उम्मीद भी नहीं है यार तेरे से कि तू अच्छी अच्छी परसेंटाइल लाएगा, क्योंकि तूने कुछ पढ़ा ही नहीं है। ठीक है बच्चों, चलिए अब यहां पे बेटा सारे जो त्रिकोणमितीय अनुपात है इनके प्रांत एवं परिसर मैंने एक साथ लिख दिए। बात आते हैं बेटा आवर्तनांक। आवर्तनांक का मतलब होता है कि आवर्ती कह सकते हो या रिपीटेशंस कह सकते हो, ग्राफ कब रिपीट होता है, आवर्ती बोल सकते हो बेटा, ठीक है ना, रिपीट। अब यहां पे जैसे साइन एक्स की बात करूं बेटा, साइन एक्स का ग्राफ जैसे कि यहां पे टू पाई, यहां पे फोर पाई, यहां पे सिक्स पाई, तो ये ग्राफ बेटा आपको पता है कैसे बनता है, ये इस तरीके से जाता है, फिर यहां पे इस तरीके से दोबारा, फिर ये इस तरीके से दोबारा, मतलब इसका जो रिपीटेशन होता है ना बेटा टू पाई के बाद होता है। जैसे यहां पे आया ये टू पाई तक चला, फिर सेम ऐसे चलेगा, फिर यहां पे वापस ये टू पाई, मतलब ये टू पाई अंतराल में अपने आप को रिपीट करता है, ठीक है ना। तो इसलिए बेटा इसका आवर्तनांक कितना हो जाता है, टू पाई। कोस का भी बेटा टू पाई होता है। हाँ, टेन की अगर बात करूं तो टेन का रिपीटेशन बेटा पाई के बाद होता है, और इसी तरीके से सेक का रिपीटेशन। अब सेक क्या था बच्चों, यहां पे ये देखो, अगर मैं यहां पे सेक का ग्राफ बनाऊं तो ये इस तरीके से चल रहा था, फिर यहां पे, ठीक है, तो यहां पे बच्चों आप देखोगे ये पाई जीरो से कितना आ गए बच्चों, हम अगर जीरो से हमने स्टार्ट किया और ये वापस हम यहां पे टू पाई पे, जीरो से बेटा टू पाई तक आए, ये यहां पे, ठीक है, इसके बाद ये, अब ये बेटा यहां पे जीरो से टू पाई तक ये वापस से रिपीट होगा। अब अब ये वापस से बच्चों यहां पे क्या होगा, रिपीट होगा, ये देखिए, ठीक है बच्चा, ये टच नहीं होगा यहां पे क्योंकि यहां पे डिफाइंड नहीं है, ध्यान रखना। तो यहां पे टू पाई के बाद बेटा रिपीटेशन होता है, लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं तो ये पाई बाय टू के बाद रिपीट होने लग जाता है। ये देखो जैसे कि ये ग्राफ बना, ओके, यहां पे ये बना। अब यहां पे पाई बाय टू के बाद, ओ सॉरी, पाई के बाद बेटा इसका रिपीटेशन स्टार्ट हो जाता है, दोबारा सेम ग्राफ बनता है। ये देखो पाई के बाद ये सेम ग्राफ बन रहा है, पाई के बाद बेटा यहाँ पे फिर से ये सेम ग्राफ बन रहा है, ओके। तो इसलिए बेटा इसका आवर्तनांक कितना होता है, पाई होता है, ओके। यहां पे बच्चों ये प्रांत हो गए, ये परिसर हो गए। I think आपको ये चीज तो समझ में आ गई, वक्रों के बारे में था, त्रिकोणमितीय, थोड़ा बहुत आपको बिल्कुल क्लियर हुआ होगा। चलिए बेटा अब कोण मापन की पद्धतियों की बात करते हैं जल्दी से, ठीक है। आवर्तनांक आपको क्लियर हो गया, किसी को कोई डाउट, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये इसके प्रांत होते हैं, ये इसका परिसर होता है, सारे यहां पे लिख दिए। चलिए कोण मापन की पद्धतियों की अगर मैं बात करूं तो कोण मापन को बेटा तीन प्रकार से मापा जाता है। आपको पहले तो ये बता दूं बेटा कोण को मापते कैसे हैं। जैसे कि अगर यहां पे प्रारंभिक भुजा है, इसको हम बोलते हैं प्रारंभिक भुजा, इसको बोलते हैं बेटा अंतिम भुजा। जहां से कोण को स्टार्ट करते हैं, प्रारंभिक भुजा से अंतिम भुजा का जो घुमाव होता है बेटा वही हमें कोण कहलाता है। अगर यहां पे ये ए ओ बी हो तो यहां पे कोण ए ओ बी, कोण ए ओ बी को बराबर कितना लिखते हैं, थीटा लिखते हैं, थीटा लिखते हैं। प्रारंभिक भुजा से अंतिम भुजा का जो घुमाव होता है बेटा वही क्या कहलाता है, कोण कहलाता है। ध्यान रखना, प्रारंभिक भुजा से अंतिम भुजा का जो घुमाव होता है वो क्या कहलाता है बेटा, कोण कहलाता है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद बच्चों हम यहाँ पे एक और बात बताना चाहूंगा, अगर ये घुमाव कैसी डायरेक्शन में हो बेटा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो। अगर ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो, कौन सी डायरेक्शन में, एंटी क्लॉकवाइज। अगर ये बेटा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो तो ये थीटा कितना होता है बेटा, पॉजिटिव। ध्यान रखिएगा, ये थीटा कितना होता है बेटा, पॉजिटिव होता है। लेकिन अगर ये घुमाओ कौन सी डायरेक्शन में हो बेटा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हो। क्लॉकवाइज डायरेक्शन का मतलब इधर, कैसा बेटा, क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा में, क्लॉकवाइज का मतलब घड़ी की दिशा में, घड़ी की दिशा में हो तो ये थीटा क्या होता है बेटा, ये नेगेटिव होता है, ठीक है ना। तो हमेशा ध्यान रखना, अगर आप क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल को मेजर कर रहे हो तो नेगेटिव, और अगर बच्चों एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल को मेजर करते हो तो पॉजिटिव। अगर बच्चों यहां पे मैं इसका कोण पूछूं आपसे, ये यहां पे इस तरीके से, तो ये कितना कोण है, कोई बता सकता है मुझे? ये कोण कितना है बेटा, 270 डिग्री है या माइनस नब्बे, कितना होगा जल्दी से बताइए, आपको ही बताना है बच्चों। यहां पे क्योंकि मैंने इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लिया है तो ये माइनस का 90 डिग्री होगा। अगर बच्चों मैं इसको लेता इस तरीके से, यहां से लेता, ये मेजर करता, तो आप बोलते फिर कितना होता है ये बेटा, 270 डिग्री। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में पॉजिटिव और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कितना होता है बेटा, ये नेगेटिव होता है। चलिए, कोण मापन की बेटा तीन विधियां होती है, तीन पद्धतियां होती है, ध्यान रखना, तीन पद्धतियां। पहला होता है बेटा डिग्री, डिग्री पद्धति, या इसको हम डिग्री मापन भी कहते हैं, डिग्री मापन। सेकंड होता है बेटा ग्रेड मापन, सेकंड क्या होता है, ग्रेड मापन। और थर्ड होता है बेटा रेडियन या वृत्तीय मापन। कोण को मापने की बेटा ये सारी की सारी इकाइयां हैं, डिग्री, ग्रेड और रेडियन। आपके बेटा जेई में ग्रेड भी है, ठीक है ना, रेडियन, डिग्री और ग्रेड, ठीक है, डिग्री, ग्रेड, रेडियन, ये तीनों आपको पता होना चाहिए। अब सबसे पहले बात करते हैं बेटा डिग्री मापन।
डिग्री मापन की बात करें तो बच्चों आपको ये तो पता है पूरा, डिग्री मापन में अगर मैं एक पूरा चक्कर बोलूं आपको, ये पूरा एक चक्कर, एक चक्कर बेटा कितना होता है कोई मुझे बता सकता है? एक चक्कर अगर मैं पूरा एक चक्कर की बात करूं तो ये कितना होता है बेटा? 360 डिग्री। ठीक है, कितना होता है बेटा? वन रिवॉल्यूशंस की अगर हम बात करें तो 360 डिग्री होता है, सभी को पता है। अब बेटा यहां पे इतना याद रखना है आपको कि एक समकोण बराबर कितना होता है बेटा यहां पे 90 डिग्री। ठीक है, इसके बाद बेटा एक डिग्री बराबर होता है, क्योंकि इससे छोटी भी इकाइयां होती है, इससे छोटी भी इकाइयां होती है। एक डिग्री बराबर बच्चों यहां पे कितना हो जाता है जल्दी से बताइए। एक डिग्री बराबर यहां पे हो जाता है 60 मिनट, या इसको मैं बोलता हूं 60 डैश। और यहां पे बेटा एक मिनट बराबर कितना होता है? एक मिनट बराबर कितना होता है? 60 सेकंड, इसको मैं बोलता हूं 60 डबल डैश। तो ये बच्चों छोटी छोटी बातें हैं जो हमें पता होना चाहिए कि डिग्री से छोटा भी, डिग्री से छोटा भी बच्चों एक इकाई होती है डिग्री मिनट सेकंड। ठीक है, डिग्री मिनट सेकंड। क्या बच्चा क्लियर हुआ? किसी को कोई डाउट, किसी को कोई प्रॉब्लम, किसी को कोई परेशानी तो नहीं है? पक्का? अगर यहां पे बेटा 121, 121 बटे चार डिग्री है, अगर मैं आपसे बोलूं कि इसको डिग्री मिनट सेकंड में परिवर्तित करो, एक उदाहरण दिया है, ये डिग्री में है बेटा, अभी मैं इसको सिर्फ कह रहा हूं कि डिग्री मिनट सेकंड में चेंज करो, तो आपको पता है यहां पे क्या करना पड़ेगा, यहां पे भाग देना पड़ेगा। 121 में 4 का भाग देंगे 120 बार। यहां पे बेटा कितना बचेगा, ये एक बचेगा, यहां पे ये कितनी बार गया, ठीक है, ये 30 बार गया। ओके, तो यहां पे आ गया बेटा 30 सही एक बटा चार। अब बेटा यहां पे इसको मैं लिख सकता हूं 30 सही प्लस एक बटा चार, ये लिख सकता हूं मैं यहां पे डिग्री में। तो यहां पे बेटा ये 30 डिग्री हो गया प्लस एक बटा चार डिग्री हो गया। अब इस डिग्री को मैं किस में चेंज कर सकता हूं बेटा, मिनट में चेंज कर सकता हूं। तो यहां पे ये कितना हो गया, 60 मिनट। तो आपको पता है ये 4 को ये इससे कैंसिल होगा 15 बार, तो यहां पे आंसर आ जाएगा 30 डिग्री इंटू 15 मिनट, ये बेटा आंसर है। तो हमने इसको डिग्री मिनट में चेंज कर दिया। अगर मिनट में भी होता तो बेटा क्या कर देते इसको, मिनट में भी मतलब अगर पॉइंट वगैरह आता या भिन्नात्मक मान होता तो इसको बेटा हम क्या कर देते, रेश फिर भाग दे देते, फिर भाग दे देते। तो 30 डिग्री 15 मिनट यहां पे आंसर आ गया।
ठीक है बच्चों, तो ये चीजें छोटी छोटी चीजें अगर हमें आती है ना तो हम तब जाके बेटा जेई के लायक बन पाएंगे। ऐसा नहीं है कि यार सर मतलब यार मजा वजा आ रहा है, नहीं आ रहा किसी को, मतलब ऐसा लग रहा है कि सर हाँ सेकंड में बदलना, सेकंड में तब बदलते जब यहाँ पे पंद्रह पॉइंट कुछ आता, यहां पे अगर पॉइंट आता ना बेटा तो फिर हम इसको सेकंड में भी बदलते, क्योंकि भिन्नात्मक मान को हम और छोटा कर सकते हैं। ठीक है, क्या सभी को क्लियर है? पक्का नहीं आ रहा मजा कोई सर? आग वाग नहीं लग रही सर हमारे अंदर? कुछ ऐसा बताओ कि जिससे कि आग लगे सर। ये बेटा चीजें बिल्कुल आपको एक रिवाइज करवाया जा रहा है जिससे कि आपको बुक में पढ़ते तो आपको टाइम लगता है, बुक में पढ़ते हैं तो टाइम लगता है, लेकिन अगर बिना बुक के हम पढ़ते हैं तो हमें जल्दी होता है। इसके बाद बच्चों सेकंड आता है यहाँ पे ग्रेड पद्धति। अब ग्रेड पद्धति की बात करें या ग्रेड मापन की बात करें तो बेटा ग्रेड मापन में ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहां से क्वेश्चन आने के चांसेस कम होते हैं। बस आपको जो याद रखना है ना ग्रेड में, तो बेटा यहां पे क्या होता है, एक समकोण, एक समकोण बराबर कितना होता है यहां पे हंड्रेड ग्रेड। एक ग्रेड बराबर होता है बेटा सौ मिनट, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं मिनट, सौ मिनट। और एक मिनट बराबर कितना होता है बेटा सौ सेकंड, ठीक है। तो ये बच्चों यहां पे इसको याद रखना है, इतना याद है तो आप इसके क्वेश्चंस कर सकते हो। ज्यादा से ज्यादा आपको कोई प्रश्न में ग्रेड दे दिया तो उस ग्रेड को आप डिग्री में चेंज कर सकते हो या रेडियन में चेंज कर सकते हो, ठीक है। और तीसरा होता है बेटा यहां पे रेडियन। तीसरा क्या होता है, रेडियन मापन। रेडियन मापन या इसको वृत्तीय मापन भी कहते हैं। अब वृत्तीय मापन में क्या होता है बेटा, जैसे कि एक वृत्ताकार की अगर मैं बात करूं, इसके केंद्र पर अगर मैं कोण बनाता हूं और इसके चाप की लंबाई L है और इसकी त्रिज्या R है, तो आपको पता है इसका कोण कितना होता है। कोण बराबर यहां पे होता है बेटा, कोण बराबर यहां पे होता है चाप बटे त्रिज्या, चाप बटे त्रिज्या, चाप की लंबाई और बटे में त्रिज्या। तो आपको बच्चों यहां पे बताना चाहूंगा थीटा बराबर हो जाएगा L बटे में R। ये बस यहां पे याद रखना है रेडियन में, चाप बटे त्रिज्या, ठीक है। और यहां पे बेटा एक चक्कर बराबर कितना होता है, अगर मैं आपसे पूछूं कि एक चक्कर, तो यहां पे आप बोलोगे टू पाई। रेडियन में अगर पूरा एक चक्कर की बात करें, ठीक है, यहां से स्टार्ट हुआ और यहां पे खत्म हुआ, तो वन टू पाई, ये होता है बेटा रेडियन। और आपको असली में बताऊं कि रेडियन कोई मात्रक ही नहीं होता है, मात्रक विहीन होता है ये, ठीक है, मात्रक विहीन होता है। ओके, चलिए, तो यहां पे बेटा किसी को कोई डाउट, यहां पे किसी को कोई प्रॉब्लम, यहां पे किसी को कोई समस्या। एक बेटा होता है डिग्री डिग्री, ग्रेड वह रेडियन में संबंध। तो यहां पे बच्चों आप सबको बता दूं कि डिग्री, ग्रेड और रेडियन के आपस में कैसे परिवर्तित करते हैं। टू पाई बराबर लेकिन एक मिनट बराबर साठ सेकंड। हाँ बेटा बिल्कुल है, एक मिनट बराबर साठ सेकंड होता है किसमें, डिग्री में। चलिए यहां पे बेटा डिग्री में कितने थे समकोण, कितने डिग्री होते हैं, नाइंटी। ग्रेड की बात करूं बेटा, ग्रेड में क्या हो जाता है, सौ ग्रेड एक समकोण में। और इसी प्रकार से बच्चों अगर मैं यहाँ पे रेडियन की बात करूं तो रेडियन होता है बेटा यहाँ पे पाई बाय टू। तो ये बेटा आप इसमें से किसी में भी इसको चेंज कर सकते हो, डिग्री को रेडियन में, रेडियन को ग्रेड में, आप किसी में भी परिवर्तित कर सकते हो और बहुत ही आसानी से परिवर्तित कर सकते हो, बहुत ही आसानी से, ठीक है। जैसे बच्चों अगर मैंने कह दिया कि एक डिग्री बराबर क्या होता है, अब आपको पता है यार कि 180 डिग्री बराबर कितना होता है बेटा, टू पाई होता है, सॉरी पाई होता है, ठीक है ना। 360 डिग्री बराबर कितना होता है, टू पाई। तो 180 डिग्री बराबर यहां पे बेटा सबको पता है कि 360 बराबर टू पाई होता है और ये बेटा कितना होता है, एक चक्कर। यहां पे ये कितना होता है, एक चक्कर होता है। क्या ये चीज पता है आपको? अब 180 डिग्री बराबर अगर पाई हो गया तो अगर बच्चों मुझे डिग्री में किसी को रेडियन में परिवर्तित करना हो तो 1 डिग्री बराबर क्या लिखूंगा मैं, पाई बटे में 180, और ये रेडियन हो जाएगा। किसमें हो जाएगा, रेडियन में। और आपको पता है वन रेडियन सी से रिप्रेजेंट करते हैं बेटा रेडियन को, ध्यान रखिएगा। तो वन रेडियन की अगर मैं बात करूं तो वन रेडियन बराबर कितना होता है बेटा, 180 डिग्री बटे में पाई। ये बच्चों परिवर्तन होता है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूं फाइव पाई बाय सिक्स, अब फाइव पाई बाय सिक्स बेटा किसमें पाई आ रहा है तो ये डेफिनेटली रेडियन में है। इसको मुझे अगर डिग्री में, इसको अगर मुझे डिग्री में परिवर्तित करना है तो कितना हो जाएगा, five pi by six into में बेटा 180 बटे पाई, क्योंकि रेडियन को बच्चों आप किस में परिवर्तित कर रहे हो, डिग्री में परिवर्तित कर रहे हो। तो यहाँ पे पाई से पाई कैंसिल, ये इससे कैंसिल, कितना हो जाएगा बेटा ये 30, तो ये हो जाएगा यहाँ पे 150 डिग्री, ठीक है। इसी तरीके से हम बहुत कुछ कर सकते हैं, डिग्री को रेडियन में चेंज कर सकते हैं, रेडियन को डिग्री में चेंज कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, आप कोई सा भी उठा के ले लो, ठीक है। अलग आप बिल्कुल कर सकते हो। जो आप सर भूख लग रही है सर ब्रेक, अरे बेटा भूख भूख यार छोड़ दो आज, आज भूख भूख सब कुछ छोड़ दो आप यार, मतलब कि ये है कि अगर पढ़ लोगे ना तो बेटा सब कुछ मतलब खाना भी हजम हो जाएगा, खाना भी पसंद आ जाएगा, लेकिन अगर ब्रेक ब्रेक ले लिया ना तो बेटा फिर हो गया आपका, पढ़ लिया फिर आपने पूरा दिन, ठीक है। चलिए, कोई दिक्कत नहीं, कोई डाउट नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। बस यहां पे बच्चा ध्यान रखिएगा, अरे यार समकोण और ग्रेड में तो आपको और सिंपल होना चाहिए। एक ग्रेड बराबर 100 समकोण होता है, मतलब 100 ग्रेड होता है एक समकोण बराबर, तो उसको तो आप इजीली कर सकते हो यार, ठीक है। चलिए अब बच्चों यहां पे त्रिकोणमितीय फलनों के महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बेटा सबसे पहले तो मैं यहां पे बताना चाहूंगा, सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा जो त्रिकोणमितीय की अगर मैं बात करता हूं, ठीक है, तो यहां पे बच्चों देखना, मैं यहां पे इकाई त्रिज्या का एक वृत्त बनाता हूं, इकाई त्रिज्या का यहां पे एक वृत्त बनाता हूं, या अभी इकाई त्रिज्या रहने दो, यहां पे एक बहुत ही x और y, यहां पे बेटा मैं त्रिकोणमितीय फलन की आपको असली डेफिनेशन बता रहा हूं। त्रिकोणमितीय फलन की, त्रिकोणमितीय फलन की असली डेफिनेशन क्या होती है, ठीक है ना। तो यहां पे बच्चों ये चीजें समझानी बहुत ही जरूरी है जिससे कि आपके कंसेप्ट क्लियर हो। यहां पे कोई पॉइंट ले लिया P जिसके बेटा निर्देशांक है x, y, मान लो कि इसकी त्रिज्या कितनी है r है, तो यहां से बेटा O से P, ये अगर कोण थीटा है, ये कोण थीटा है, तो आपको पता है बेटा ये कितना हो जाएगा, ये तो x हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा y हो जाएगा। इसको मैं q बोल देता हूं। तो त्रिभुज OPQ में, त्रिभुज OPQ में बच्चों आप मुझे बता सकते हो कि साइन थीटा बराबर कितना है। साइन थीटा बराबर आप लिखोगे y बटे में r, cos theta बराबर कितना है x बटे में r। यदि त्रिज्या, यदि त्रिज्या बच्चों में यहां पे इकाई ले लूं, ठीक है, यदि त्रिज्या इकाई हो, ध्यान रखना इकाई क्यों ले रहा हूं अभी पता चल जाएगा। तो मैंने यहां पे r की वैल्यू कितनी ले ली, वन ले ली, r बराबर कितना ले लिया, वन ले लिया, ठीक है, r बराबर वन। तो आपको पता है r बराबर वन है तो इसके पॉइंट कितने हो जाएंगे, वन कोमा जीरो। इसका पॉइंट कितना हो जाएगा, जीरो कोमा वन। इसका पॉइंट कितना हो जाएगा बेटा, माइनस वन कोमा जीरो। इसके पॉइंट क्या हो जाएंगे, ये हो जाएगा बेटा जीरो कोमा माइनस का वन। अब यहां पे r की वैल्यू वन ली तो साइन थीटा बराबर आपके पास आ गया बेटा y, y निर्देशांक, और cos theta बराबर आपके पास आ गया बेटा x निर्देशांक।
ठीक है, ये बच्चों हमारे पास आया साइन थीटा कोस थीटा। अब यहां पे आप पता है किसी भी कोण का मान निकाल सकते हो। अगर थीटा जीरो हो, अगर थीटा जीरो हो तो बेटा यहां पे थीटा जीरो पर हम कौन से बिंदु पर होंगे, ए पर होंगे। 90 पर हम बी पर होंगे, 180 पर हम सी पर होंगे और 270 पर हम डी पर होंगे। होंगे या नहीं होंगे आप मुझे बताइए, होंगे? थीटा बेटा जीरो रखूंगा तो आपको यहां पे साइन जीरो, आप मुझे बताइए कि साइन जीरो की अगर वैल्यू की बात करूं तो साइन जीरो वाई निर्देशांक, वाई निर्देशांक कितना हो जाएगा जीरो, और कोस जीरो, कोस जीरो बेटा कितना हो जाएगा वन। अगर थीटा बेटा 90 है, ये कौन से बिंदु पर गए, ए बिंदु पर। यहां पे बेटा हम कौन से बिंदु पर पहुंचेंगे, बी बिंदु पर। तो यहां पे साइन 90, साइन 90 का मान कितना होगा बेटा, वाई निर्देशांक वन, और यहां पे कॉस 90 कितना हो जाएगा बेटा जीरो। अब आप मुझे बता सकते हो साइन 180 का मान भी बता सकते हो और कोस 180 का मान भी बता सकते हो। जल्दी से बताइए बच्चों, साइन 180 कितना होगा। 180 पर आप देखो कि y निर्देशांक कितना है, सिर्फ y निर्देशांक को रिप्रेजेंट करना है, तो y यहां पे जीरो, कोस 180 की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, माइनस का वन। ठीक है, तो ये बेटा काफी अच्छा कंसेप्ट है 180 270 इनका मान निकालने के लिए। ठीक है, और यहां पे बच्चों अगर मैं आपसे पूछूं साइन 270, कोई मुझे बता सकता है साइन 270 कितना होगा? आपको ही बताना है बेटा, साइन 270 बताओ जल्दी से कितना होगा। साइन 270 मतलब मैं कहां पे चला गया बेटा, मैं इस बिंदु पे चला गया, डी बिंदु पर। अब मुझे y निर्देशांक देखना है तो माइनस का वन, यहां पे बेटा कोस 270 मतलब x निर्देशांक, x निर्देशांक कितना है इसका, जीरो है। इसी तरीके से बेटा मैं 360 के लिए भी निकाल सकता हूं, 360 के लिए भी निकाल सकता हूं। ठीक है, पक्का समझ में आया? तो बच्चों यहां पे साइन 270 मतलब y निर्देशांक माइनस वन और x निर्देशांक कितना है, साइन मतलब y, साइन मतलब क्या होता है बेटा, ये चीज ध्यान रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साइन मतलब होता है y और कोस मतलब होता है x। ओके बच्चों, बस इतना सा आपको पता है ना, आप किसी के भी मान निकाल सकते हो बिल्कुल आसानी से, किसी के भी मान निकाल सकते हो। चलिए बहुत ही बढ़िया, ये ऑसम ट्रिक है बिल्कुल बच्चों, ऐसी ट्रिक है मैं करवाता रहूंगा आपको यार, ऐसी वजह से हमें किसी का भी मान निकाल सकते हैं, हम किसी का भी मान निकाल सकते हैं बच्चों, यहां पे ध्यान रखिएगा। सिर्फ आपको यहां पे क्या करना है, ये त्रिकोणमितीय फलन में कोई सा भी, यहां पे अगर आपको पता है कि ये वन है तो ये बच्चों वन कोमा जीरो, ये कितना हो जाएगा जीरो कोमा वन, ठीक है। ये बिंदु ए, ये बिंदु बी, ये बिंदु सी पर क्या हो जाएगा बेटा, यहां पे माइनस वन, तो माइनस वन कोमा जीरो। बिंदु डी क्या हो जाएगा बेटा, बिंदु डी क्या हो गया, हम्म जीरो कोमा माइनस का वन, जो कि यहां पे दिख रहा है आपको। अब आपको बस इतना सा याद रखना है, अच्छा सर साइन थीटा बराबर यहां पे होता है y और कॉस थीटा बराबर होता है बेटा x, ठीक है, क्लियर है, कॉस थीटा x। अब आप इसमें किसी भी कोण का मान निकाल सकते हो। एक बात और बताना चाहूंगा बेटा, अगर साइन थीटा बराबर आपका जीरो है, साइन थीटा बराबर अगर बच्चों आपका जीरो आता है, हमेशा ध्यान रखना, उस कंडीशन में थीटा कितना होता है बेटा, एन पाई होता है। उस कंडीशन में थीटा बेटा कितना होता है, एन पाई, क्योंकि साइन थीटा जीरो है तो थीटा बेटा जीरो भी हो सकता है, पाई भी हो सकता है, टू पाई भी हो सकता है, थ्री पाई भी हो सकता है, माइनस पाई भी हो सकता है, माइनस टू पाई भी हो सकता है, ये चलता जाएगा। तो इसलिए बेटा मैंने यहाँ पे एन लिखा और इसको क्या लिखूंगा, एन बिलोंग्स टू इंटीजर, ठीक है। ये साइन के लिए हो गया, जनरल हो गई बेटा, जनरल टर्म, ठीक है, जनरल टर्म्स हो गई, ध्यान रखना। <coughs> समझ में आ रहा है सबको या किसी को नहीं? सर समझ में कहां आएगा सर, इतनी ब्रेक नहीं चाहिए ना पक्का। चलिए वेरी गुड। अगर बच्चों कोस थीटा बराबर जीरो हो, यदि बच्चों कोस थीटा बराबर जीरो, तो आपको पता है कि थीटा का मान कितना होता है, क्योंकि कोस जीरो कहां कहां पर होता है, पाई बाय टू पर, थ्री पाई बाय टू पर, फाइव पाई बाय टू पर, मतलब पाई बाय टू का यहाँ पे विषम गुणज है, पाई बाय टू का क्या है यहाँ पे बेटा, विषम गुणज है। तो यहाँ पे ध्यान रखना बेटा, ये two n plus one, two n plus one और यहाँ पे ये पाई बाय टू, ये हो जाएगा बेटा यहाँ पे कोस थीटा बराबर जीरो। क्या मेरी बात समझ में आई है? क्लास चल रही है बेटा? अभी हजार डिग्री इनका भी बेटा मान निकालेंगे, ठीक है ना, अभी एस टी सी रूल बताऊंगा। चलिए, तो ये सब चीजें सबको क्लियर हो जाएगी। अब यहां पे बच्चों हम बात करते हैं एस टी सी रूल, ठीक है। एसटीसी रूल क्या होता है, क्या सभी बच्चों को आता है? आप इससे किसी भी त्रिकोणमितीय फलन का मान निकाल सकते हो। एक्स वाई, यहां पे एक्स डैश और यहां पे बच्चों क्या हो जाएगा, ये वाई डैश। ये बेटा फर्स्ट चतुर्थांश होता है, ये द्वितीय चतुर्थांश होता है, ये तृतीय चतुर्थांश होता है और ये बेटा चतुर्थ चतुर्थांश होता है। ये आता है बेटा एसटीसी रूल, सबको आता है? जल्दी से बताइए, अगर आता हो तो बेटा क्यों टाइम वेस्ट किया, और नहीं आता हो तो अगर बोलो कि सर एक बार और करवा दो तो जल्दी से बताएं, ठीक है।
अब यार डेटा खत्म हो गया यार, तो बेटा डेटा खत्म नहीं हुआ तुम्हारा, तुम क्या है कि चीजें बस टाइम पास मत करो यार, मतलब कि ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें पता है कि अगर 12 घंटे की क्लास है तो हमें पहले से ही ये चीजें करके रखनी चाहिए। हमने आपको कह रखा है, अगर यार हम मेहनत करवा रहे हैं, हम भी तो बेटा कहीं ना कहीं चीजों को यहाँ पे पहले ही मैनेज करके रख रहे हैं। ऐसा थोड़ी नहीं है कि यार हम ऐसे उठ के आ गए बस आपके पास और बस यहाँ पे पढ़ाने लग गए। बैटरी से लेके बेटा हर एक चीज यहाँ पे देखनी पड़ती है कि कितने 10 घंटे क्लास है, 12 घंटे क्लास है, पूरा आपको करवा रहे हैं। और कभी-कभी बच्चों की चीजें बातें सुन के मुझे लगता नहीं है कि यार तुम वाकई में आईआईटी की तैयारी करने के लिए बने हो। कुछ कुछ बच्चे तो मुझे ऐसा लगता है कि यार मतलब एक छोटे से बच्चे होते ना 2 साल के, वैसी हरकतें करते हो। सर मेरा तो डेटा खत्म हो गया सर, अब क्या करूं? अरे बेटा छोड़ दे पढ़ाई करना, डेटा खत्म हो गया तो एक काम कर, बैठ जा घर पे, मत पढ़ तू कुछ भी। हद करते हो यार, मतलब ये ये कोई क्वेश्चन है क्या कि सर डेटा खत्म हो गया सर क्या करें अब? ये जो गाने सुनना, टाइम पास करना, ये करना बंद कर दो बेटा, खत्म कर, कर दो ये सब चीजें। इंस्टा चला रहे हो, व्हाट्सअप चला रहे हो, सर आपका लेक्चर भी देख रहे हैं, ठीक है, पता है कि यार सर 10 से 15 घंटे की क्लास लेंगे, सर हमारे लिए आए हैं। और ये अगर मुझे क्वेश्चन मिले ना यहाँ पे तो बेटा तुम्हारे कमेंट्स पढ़ना भी बंद कर दूंगा मैं। टाइम पास नहीं करना यहाँ पे, टाइम पास करवाना है तो काफी चैनल है आपके पास जहां पे शायरो शेरो शायरियां मिल जाएगी और काफी बच्चे मिलेंगे। ऐसा है काफी चैनल है बच्चे जहां पे शेरो शायरियां फुल मिलेगी और बच्चा मोटिवेट होता है, लेकिन पता चलता है कि मोटिवेट सिर्फ 2 दिन होके और तीसरे दिन वैसा का वैसा बन जाता है। मोटिवेट से, मोटिवेशन से बच्चों काम नहीं चलता, मोटिवेशन से किसी का सिलेक्शन नहीं होता। अपने अंदर जुनून चाहिए, अपने अंदर जज्बा चाहिए, अपने अंदर मेहनत चाहिए। जब तक हम मन में ये नहीं सोचेंगे कि हमें आईआईटी जाना है, किसी के कहने पर नहीं हमें अपना मन बदलना है, हमारे अंदर ये चीजें होनी चाहिए, इनबिल्ट होनी चाहिए। ये जब चीजें बच्चों इनबिल्ट होती है ना कि हाँ दिल की ऐसे आवाज आए कि हाँ यार मैं आईआईटी जाना चाहता हूं, मैं आईआईटी के लायक हूं, क्योंकि फिफ्थ क्लास वाला बच्चा भी मोटिवेशन लेक्चर देख के, मोटिवेशन शायरी देख के और बच्चे को लगता है फिफ्थ क्लास वाले को हाँ मैं कर लूंगा, मैं आईआईटी क्रैक कर लूंगा। लेकिन जब बच्चा सच्चाइयों से सामना होता है ना तो दिक्कत होती है।
ठीक है, तो चलिए बच्चों यहां पे आपको पता है कि ये जीरो डिग्री होता है, यहां पे ये कितना होता है 90 डिग्री, यहां पे कितना हो जाता है ये 180 डिग्री, क्योंकि यहां पे बेटा ये समकोण, यहां पे 180, यहां पे ये 270, ओके। और यहां पे जब पूरा राउंड लगता है तो ये वापस से 360 डिग्री। 360 के बाद बेटा यहाँ पे आ जाता है ये 450 डिग्री, 98 करते जाना। 450 के बाद यहाँ पे अगर मैं बात करूं फिर 98 करूं तो ये 540, ठीक है। यहाँ पे इसको पाई भी बोल सकता हूं, यहाँ पे इसको 3 पाई भी बोल सकता हूं। और यहाँ पे बेटा 540 के बाद ये 630, ठीक है, ये कितना है बेटा 3 पाई बाय टू। अब 3 पाई बाय टू में 2 पाई ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा बेटा ये, ठीक है। तो ऐसे आप ऐड करते जाना 7 पाई बाय टू, यहाँ पे 5 पाई बाय टू और यहाँ पे ये 0, ये 2 पाई और यहाँ पे कितना हो जाएगा 4 पाई, जिसमें मैं ये क्या लिखूंगा 720। तो ये आगे चलता जाएगा बेटा, ये एक राउंड है, ये फिर दूसरा राउंड, तो इस तरीके से ये आगे चलता जाता है, ठीक है। तो ये तो कोण है बेटा, 360 के बाद भी रुकते नहीं है। ये कोण होते हैं जो 360 के बाद भी बेटा रुकते नहीं है, 300, 630 डिग्री, 720, फिर ऐसे चलता जाएगा, ओके। लेकिन अब यहां पे बात करते हैं कि आखिरकार इस जो रूल है एसटीसी, इसका मतलब क्या है। एएसटीसी का मतलब है बेटा यहां पे ए, ए का मतलब है ऑल, ठीक है। यहां पे ए, यहां पे एस, यहां पे टी और यहां पे सी। इसको हम बोलते हैं बेटा all school to college, all school to college. और यहां पे कुछ बच्चे इसको ये भी कहते हैं ए सनम तेरी कसम, ठीक है ना, आपकी मर्जी है, आप जैसे याद करना चाहो वैसे याद कर सकते हो, ए सनम तेरी कसम या ऑल स्कूल टू कॉलेज। बच्चे स्कूल के बाद कॉलेज जाना पसंद करते हैं, इसलिए बेटा मैंने ये रूल बताया, ठीक है। अब यहां पे बच्चों ऑल का मतलब होता है सारे, यहां पे साइन, कॉस, टेन, कोट और सेक और कॉसेक, ये सारे के सारे बेटा क्या होते हैं यहाँ पे पॉजिटिव होते हैं। पहला चतुर्थांश में 0 से 90, 0 से 90 में बच्चों सारे के सारे क्या होते हैं पॉजिटिव होते हैं, ध्यान रखिएगा, सारे के सारे क्या होते हैं 0 से 90 में पॉजिटिव होते हैं। 90 अगर मैं बात करूं फर्स्ट चतुर्थांश जो होता है बेटा 0 से 90 पे चलता है, ठीक है। सेकंड चतुर्थांश जो है, सेकंड चतुर्थांश कहां से कहां तक चलता है 90 से ऊपर 180 से कम। इसके बाद बेटा थर्ड चतुर्थांश की अगर मैं बात करूं तो वो कहां से कहां तक चलेगा 180 से ऊपर 270 से नीचे। और इसके बाद बच्चों यहाँ पे फोर्थ की अगर मैं बात करूं तो 360 से नीचे और यहाँ पे 270 से ज़्यादा। तो ये सारे बेटा क्वाड्रेंट्स हमने डिवाइड कर रखे हैं यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे हमने देखा कि जो सारे थे यहाँ पे sine cos tan cot sec cosec, ये सारे पॉजिटिव होते हैं। यहाँ पे बच्चों अगर मैं बात करूं तो सिंपल सा एस का मतलब क्या होता है, साइन और इसका उल्टा कोसेक, ये दोनों बेटा पॉजिटिव होंगे किसमें, जी 90 से 180 के डिग्री में, और अदर सारे के सारे कितने हो जाएंगे, अदर सब क्या हो जाएंगे बेटा नेगेटिव। मतलब कोस सेक, कोस सेक टेन और कोट, ये चारों के चारों बेटा यहाँ पे क्या हो जाएंगे, नेगेटिव होंगे। सब बच्चे ध्यान रखना, ठीक है। हाँ हो सकता है बेटा, कुछ भी हो सकता है, ऑल सर्विस ट्रांसपोर्ट कंपनी जो आप चाहो कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे यार ये मैटर नहीं करता क्या हो सकता है, जिससे याद हो आप उससे करो। मैं क्या रटवाने थोड़ी नहीं आया हूं आपको यार, हद करते हो। ए सनम तू चोर। अच्छा एक बच्चे ने ये भी कहा है, मतलब बहुत अच्छे अच्छे आइडिया देते हो यार तुम, मुझे लग रहा है कि मेरी जगह तुम्हें पढ़ाना चाहिए। ए सनम तू चोर, ए सनम तू चोर, तो सनम को ही चोर बोल दिया इसने तो। ए सनम तू चोर या ए सनम तेरी कसम, जो तुम्हारी मर्जी हो आप वो कर सकते हो, ठीक है बच्चों, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों सेकंड में साइन और कोसेक क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। इसके बाद आता है बेटा टेन और यहाँ पे कोट। ये थर्ड में बेटा टी का मतलब क्या हो जाएगा, टेन और कोट, ये पॉजिटिव, और अदर बच्चों सारे के सारे कितने हो जाएंगे, अदर सभी के सभी क्या हो जाएंगे, नेगेटिव। मतलब तीसरे चतुर्थांश में टेन और कोट का राज होता है। और चौथे में बच्चों सी का मतलब कोस और सेक, ये दोनों को देने बच्चों पॉजिटिव होंगे, अदर सब क्या हो जाएंगे यहाँ पे, अदर सारे के सारे नेगेटिव हो जाएंगे। मतलब चौथे में 270 से 360 के बीच में ये सारे के सारे क्या होते हैं, कोस और सेक पॉजिटिव होते हैं चतुर्थ चतुर्थांश में। अब बेटा एक चीज और याद रखनी है, एक तो एसटीसी याद रखना है, एक होता है कि जो एक्स अक्ष होती है वो सीधी अक्ष होती है, इसको हम अपरिवर्तित अक्ष भी कहते हैं, जो किसी को चेंज नहीं करती है, अपरिवर्तित अक्ष। और आई अक्ष जो होती है बेटा टेढ़ी अक्ष होती है, बहुत ही, इसको अगर कोई छेड़ दे तो ये किसी को नहीं बख्शती, ये होती है परिवर्तित अक्ष। क्या होता है बेटा ये परिवर्तित अक्ष। वाई अक्ष होती है चेंजिंग लाइन, एक्स अक्ष होती है नो चेंजिंग लाइन, ठीक है। अब बेटा ये चेंज वगैरह कैसे होता है आपको मैं यहां पे बता दूं। साइन चेंज होता है बेटा किसमें, कॉस में, ठीक है। और यहां पे कॉस बच्चों चेंज होता है किसमें, साइन में। इसी के साथ बेटा टेन चेंज होता है कोट में, और कोट चेंज होता है बेटा किसमें, टेन में। साइन कोस में, कोस साइन में, टेन कोट में, कोट टेन में। और यहां पे बच्चों सेक कोसेक में और कोसेक सेक में। ओके बच्चों, चेंज, अब यहां पे चेंज कैसे, ये वाई अक्ष कैसे चेंज करती है, देखो बच्चों पहले चतुर्थांश में जाने के लिए आपके पास दो तरीके होते हैं, या तो आप यहां पे डायरेक्ट थीटा बोल दो, या बच्चों पहले चतुर्थांश में आप 90 माइनस थीटा बोल दो, ठीक है, 90 से कुछ कम। अगर मैं बात करूं यहां पे बच्चों द्वितीय के लिए, तो द्वितीय में जाने के लिए आप या तो 90 प्लस थीटा बोलोगे, या यहां पे क्या बोलोगे, इसमें द्वितीय में आने के लिए यहां पे बोलोगे बेटा 180 माइनस का थीटा। 180 में से माइनस थीटा करूंगा कुछ भी, थीटा की वैल्यू यहां पे न्यून कोण है, 0 से 90 के बीच में है, ठीक है। और इसी तरीके से बेटा तीसरे में जाने के लिए क्या होता है, 180 प्लस थीटा, और यहां पे हो जाता है बेटा यहां पे क्या 180 सॉरी 270 माइनस थीटा। तीसरे में जाने के दो तरीके हैं, या तो आप कैसे जा सकते हो 270 माइनस थीटा या 180 प्लस थीटा। चौथे में बेटा 270 प्लस थीटा, या यहां पे कैसे आते हैं one sorry 360 minus theta. तो ये बेटा चतुर्थांश में जाने के रास्ते थे, कैसे कैसे जा सकते हैं, पहले में थीटा या फिर 90 माइनस थीटा। द्वितीय में कैसे जा सकते हैं, 90 प्लस थीटा या 180 माइनस थीटा। इसमें कैसे जा सकते हैं, थर्ड में 180 प्लस थीटा 270 माइनस थीटा, और यहां पे 270 प्लस थीटा फोर्थ में, या 360 माइनस थीटा। अब बेटा यहां पे अगर कुछ मैं बात करूं, जैसे कि मैंने आपसे कहा कि साइन 90 माइनस थीटा, साइन 90 माइनस थीटा। अब बेटा यहां पे 90 माइनस थीटा मतलब कौन से चतुर्थांश में, पहले में साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो चलो पॉजिटिव लिख दिया। क्या ये परिवर्तित होगा अपरिवर्तित, किस अक्ष को छेड़ा है, एक्स को या वाई को, वाई को छेड़ा है। तो यहां पे बेटा साइन किस में परिवर्तित होता है, कोस में, तो ये बनता है बेटा कोस थीटा। आपको पता है साइन 90 माइनस थीटा कितना होता है, कोस थीटा होता है, वो यहीं से आता है। चलिए अब यहां पे कुछ और क्वेश्चंस करते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं साइन 150 डिग्री, साइन 150 डिग्री को बच्चों हम क्या लिख सकते हैं, ठीक है, द्वितीय चतुर्थांश, द्वितीय चतुर्थांश यहां पे मैं लिख दूंगा साइन 180 माइनस का 30 डिग्री, ठीक है। साइन द्वितीय में क्या होता है, पॉजिटिव होता है, चलो पॉजिटिव, इसने x को छेड़ा है, y को छेड़ा है, इसने x अक्ष को छेड़ा है क्योंकि 180 माइनस थीटा, तो यहां पे बेटा ये कितना हो जाएगा साइन 30। अगर आपने x अक्ष को छेड़ा है तो आप कुछ चेंज नहीं होगा, और यहां पे साइन 30 हो जाएगा, साइन 30 की वैल्यू वन बाय टू, तो साइन 150 का मान कितना हो जाएगा बेटा, बिल्कुल वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, मतलब आपको चीजें आती है। अगर बच्चों यहां पे मैं लिख दूं टेन 210 डिग्री, या अभी मैं कोस 210 की बात कर रहा हूं जिससे दो कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। कोस 210 डिग्री, अब कोस 200 का 10 का मान कितना हो जाएगा बेटा यहाँ पे, कोस 180 प्लस का 30। कौन सा चतुर्थांश है बेटा, तीसरा है। तीसरे में कोस क्या होता है, नेगेटिव होता है, पॉजिटिव होता है, ये नेगेटिव होता है, तो माइनस का बेटा यहाँ पे कोस हो गया, माइनस का यहाँ पे कितना हो जाएगा कोस, कोस ही होगा क्योंकि ये चेंजिंग लाइन 180 प्लस, 180 प्लस मतलब इसने एक्स अक्ष को छेड़ा है तो इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, तो ये 30, तो माइनस कोस 30 की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, minus root three by two, ये हो जाएगा बेटा कोस 210 का मान। ठीक है, चलिए दो चीजें देखनी है, एक तो बेटा परिवर्तित अपरिवर्तित, एक्स अक्ष को या वाई अक्ष को टच किया है, या फिर बच्चों यहां पे कौन से चतुर्थांश में है। अब यहां पे बच्चों ध्यान रखना, जैसे कि मैं अगर बात करूं सिंपल सी साइन हाँ तीन सौ तीन सौ नब्बे, अब बेटा 390 जब गाड़ी 360 के पार हो जाए तो आप हमेशा 360 का पहाड़ा पढ़ना, ठीक है ना। 360 के पहाड़े की जितनी भी वैल्यू होगी ना, 360, 720, 1080, ठीक है, उसके बाद 1440, इस तरीके के सारे के सारे मान हम हटा देते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैं क्या बोल सकता हूं, साइन 360 आया, 360 प्लस 30, तो इसको तो बेटा आप बना दो जीरो, तो यहाँ पे डायरेक्ट हो जाएगा साइन 30 डिग्री, साइन 30 की वैल्यू होती है 1/2। अगर बच्चों यहाँ पे मैं आपसे पूछूं टेन एक हजार अस्सी, एक ग्यारह सौ, ग्यारह सौ चालीस, अब टेन ग्यारह सौ चालीस की अगर मैं बात करूं तो बेटा ये सात सौ, तीन सौ साठ के से ऊपर गाड़ी पहुंच गई। अब 360 का बेटा टेबल पढ़ो, 360 की अगर मैं टेबल पढ़ूं तो यहाँ पे 360 प्लस 360 कितना हो गया 720, 720 प्लस 360 कितना हो गया 1080। तो यहाँ पे मैं कहीं इनके पास आ गया 1080 प्लस का कितना बचा यहाँ पे 60। अब 1080 बेटा ये क्या है, तीन का उसका 700, 360 का पहाड़ा है। अगर बच्चों यहाँ पे ये तीन गुणा 360 और प्लस बेटा यहाँ पे 60 डिग्री, तो ये तो बेटा जीरो हो जाएगा। यहाँ पे आ जाएगा टेन साठ डिग्री और टेन साठ डिग्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा यहाँ पे रूट थ्री।
क्या समझ में आया? रूट थ्री आंसर आ रहा है, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बच्चों के आंसर आ रहे हैं और अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं। तो 360 का बेटा कभी भी गुणज आए ना तो उसको जीरो बना दोगे, 360 के गुणज को क्या बना दोगे, जीरो बना दोगे। चलिए ये बेटा हो गया हमारा एसटीसी रूल, समझ में आ गया, क्वेश्चंस भी करवा दिए और काफी अच्छे से समझ में भी आए होंगे। ओके, सबको एक बार यार कुछ मतलब कह दीजिए, बोल दीजिए, आपके लिए ही हम कर रहे हैं इतना। तो आपका बच्चों यहाँ पे हमें साथ चाहिए, आपका उत्साह चाहिए, आप यहाँ पे कंटिन्यूअसली होने चाहिए। ऐसा नहीं कि यार आ रहे हैं जा रहे हैं, सर चार घंटे हो गए, तीन घंटे हो गए, सर कैसे हम पढ़ेंगे इतनी देर। नहीं, पढ़ना है, पढ़ना है और पढ़ना है, कोई और ऑप्शन नहीं है आपके पास, ठीक है। आज पूरा मैथ को एकदम जकास तरीके से पूरी पढ़नी है, पूरा पढ़ाऊंगा बेटा, हर एक चीज पढ़ाऊंगा बिल्कुल, बस आप हमारे साथ रहिए। अब फलनों के बेटा यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण सूत्र होते हैं, तो सूत्र जल्दी से देख लेते हैं, काफी जगहों पे काम आते हैं बेटा। जैसे यहाँ पे हो गया sine A plus B, sine A plus B का फॉर्मूला बेटा क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B. अब ये फॉर्मूला कहीं भी आ जाए तो बेटा आपको लगाना आना चाहिए। यहां पे बेटा साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला आप भी मेरे साथ लिखते जाइए, sine A cos B minus cos A sine B. Okay, इसके बाद आता है बेटा cos A plus B, sine का हो गया कॉस का, cos A cos B plus sine A sine B, plus नहीं बेटा माइनस आएगा यहाँ पे, ध्यान रखना क्योंकि चिन्ह परिवर्तित हो जाता है कोस की कंडीशन में। तो ये बेटा आपको अगर पता है, आज कॉम्प्लीमेंट करके छोड़ना है, जब तक नहीं पूरा करेंगे तब तक पढ़ेंगे। बिल्कुल बेटा बिल्कुल, यहाँ पे आपको एक प्रण लेना होगा कि सर हम यहाँ पे पढ़ेंगे, कंटिन्यूअसली पढ़ेंगे और जब तक पढ़ेंगे तब तक कि ये पूरा नहीं हो जाता, और हम भी बेटा आपको तब तक पढ़ाएंगे जब तक कि ये पूरा नहीं कर देते। तो इसलिए बेटा मैं थोड़ी स्पीड बढ़ाऊंगा अब। कोस ए माइनस बी, अगर जिसको कोई फॉर्मूला नहीं आता तो आप देख लीजिएगा, cos A cos B plus sine A sine B, हो सकता है कि कहीं पे जरूरत पड़ जाए, ठीक है। यहां पे बच्चों आप सबको बताना चाहूंगा टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला। अब ये बेटा 2022 में आया था, ये 2022 में एक क्वेश्चन आया था, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला बताना था, मतलब उसमें मान निकालना था। तो यहां पे ये क्या होता है, tan A plus tan B, tan A plus tan B बटे में one minus tan A tan B. जिसको ये फॉर्मूला आता था उसके लिए वो क्वेश्चन बहुत ही आसान था, बहुत ही आसान था। 2022 में आया है बेटा, इस पे 2022 में आया है, विश्वास नहीं हो तो अभी बताऊंगा। Tan A minus B, tan A minus B बराबर कितना होता है बेटा, tan A minus tan B बटे में one plus tan A tan B, ठीक है। ये फॉर्मूला होता है बेटा, ये कुछ बेसिक्स फॉर्मूले होते हैं जो हमें पता होना चाहिए, नहीं पता है तो अभी देख लो, ठीक है। ये फॉर्मूला बेटा आया था टेन ए प्लस, ये जेई 2022 में पूछा था अभी आपके फर्स्ट अटेम्प्ट में, ठीक है। चलिए इसके बाद बेटा यहाँ पे कुछ फॉर्मूले और भी है, अभी और भी बताऊंगा मैं आपको फॉर्मूले, ठीक है। <clears throat> चलिए तो यहाँ पे कुछ बच्चे ब्लैक स्क्रीन की भी डिमांड कर रहे थे, तो वो ब्लैक स्क्रीन भी बच्चों को दे देते हैं। हम्म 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 चलिए यहाँ पे कुछ फॉर्मूले और हैं बेटा अभी, जैसे कि अगर मैं बात करूं साइन टू ए का फॉर्मूला, साइन टू ए का फॉर्मूला अर्धकोण सूत्र बेटा कितना होता है? साइन टू ए का फॉर्मूला पता है किसी को? साइन टू ए का फॉर्मूला कितना होता है? Two sine A cos A, okay. इसको बेटा <clears throat> टेन के पदों में कितना लिख सकते हैं? टेन के पदों में लिख सकते हैं टू टेन ए बटे में one plus tan square A. इसके बाद आता है बेटा कोस टू ए का फॉर्मूला। कोस टू ए का फॉर्मूला होता है बेटा कोस और साइन के टर्म्स में कोस स्क्वायर ए माइनस का साइन स्क्वायर ए, ओके। या फिर ये कोस के पदों में होता है two cos square A minus का वन। या फिर बच्चों यहां पे कितना होता है जल्दी से बताइए। अगर यहां पे two cos square A minus one है, इसको साइन के पदों में लिखूं तो वन माइनस का टू साइन स्क्वायर ए, ठीक है। या इसको बच्चों अगर मैं टेन के पदों में लिखूं तो ये कितना हो जाता है वन माइनस का टेन स्क्वायर ए बटे में one plus tan square A. तो यहां पे बेटा कोस टू ए का फॉर्मूला, अगर एंगल हाफ करना हो तो कोस और साइन में कर सकते हो, टेन में कर सकते हो, सिर्फ कोस में कर सकते हो या सिर्फ साइन में कर सकते हो। अब इसमें बेटा सबसे जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूले होते हैं ना आपके, इसी से जो बनते हैं, one plus cos two A, one plus cos two A का फॉर्मूला होता है बेटा टू कॉस स्क्वायर ए। और अगर मैं यहां पे आपसे बात करूं one minus cos two A, one minus cos two A का फॉर्मूला बेटा कितना हो जाता है यहां पे टू साइन स्क्वायर ए। ये फॉर्मूला बहुत ही काम आता है बच्चों को। और इसी के साथ बेटा यहां पे मैं बताना चाहूंगा, ये फॉर्मूला हो गया साइन टू ए का, कॉस टू ए का, ये बेटा इसका फॉर्मूला। और इसी तरीके से बेटा यहाँ पे टेन टू ए का फॉर्मूला होता है। तो टेन टू ए का फॉर्मूला होता है बेटा टू टेन ए बटे में one minus tan square A, okay. अब आता है बेटा यहाँ पे साइन थ्री ए का फॉर्मूला। साइन थ्री ए का फॉर्मूला कितना हो जाता है यहाँ पे three sine A minus four sine cube A. आप देखेंगे यहाँ पे जो थ्री वाला है वो ए में परिवर्तित हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे थ्री वाला क्या हो रहा है बेटा, ए में परिवर्तित हो रहा है।
अगर मैं cos थ्री ए की बात करूं तो cos थ्री ए कितना हो जाता है बेटा, four cos cube A minus three cos A, ये cos का हो गया। अब बेटा आपको पता है टेन थ्री ए का फॉर्मूला कितना होता है, टेन थ्री ए बराबर यहां पे कितना होता है जल्दी से बताइए, three tan A minus tan cube A बटे में one minus three tan square A. ये बेटा टेन थ्री ए का फॉर्मूला होता है। तो अगर किसी बच्चे को नहीं याद है या कोई बच्चे को छूट गया हो तो यहाँ पे बच्चों अपने क्वेश्चनों को कंप्लीट कर सकते हैं, अपने मतलब कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। जल्दी से बच्चों यहाँ पे आप जल्दी से बताएं, क्या ये चीज क्लियर हुई सभी को? पक्का सभी को क्लियर हुई? चलिए हो गया बेटा फॉर्मूलों का काम पूरा, सारे फॉर्मूले यहाँ पे बता दिए। अब कुछ ऐसे फॉर्मूले होते हैं जो हमें नहीं पढ़ाए जाते। अब क्यों नहीं पढ़ाए जाते हैं ये बच्चा, कभी-कभी क्या हो जाता है बच्चे काफी कंफ्यूज होते हैं उनमें, तो मैं अभी लाया हूं आपके लिए वो फॉर्मूले भी, ठीक है, उनसे भी क्वेश्चन क्योंकि बनते हैं। अब यहाँ पे ये फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मूला बच्चों यहाँ पे बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Sine square A minus sine square B, ये पता है कब बनता है? जब sine A plus B into sine A minus B. यहां पे ध्यान देना बच्चों, जब sine A plus B into में साइन ए माइनस बी हो, ऐसा अगर आपको कभी भी दिखे ना, और दिखेगा 2022 में सेकंड अटेम्प्ट में काफी बार दिखेगी ये चीजें, तो sine A plus B into sine A minus B, इसका फॉर्मूला क्या बन जाता है बेटा, साइन स्क्वायर ए माइनस का साइन स्क्वायर बी, और कोस में बेटा परिवर्तित करोगे तो ये बन जाता है cos square B minus cos square A. इसी के साथ बेटा यहां पे cos A A plus B cos A minus B, cos A plus B into cos A minus B, इसका बेटा फॉर्मूला आप सिंपल सा लिख सकते हो यहाँ पे, cos square A minus sine square B, cos square A minus sine square B. ये फॉर्मूला भी काफी बार बच्चों को यूज करने के लिए दिया गया है पेपर में, ठीक है। चलिए ये फॉर्मूला हो गया। अब बेटा ये तीन जब एंगल हो, sine A plus B plus C या फिर cos A plus B plus C या फिर बेटा tan A plus B plus C, tan A plus B plus C का फॉर्मूला काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं कहूंगा बेटा इस पे ज्यादा ध्यान देना। Tan A plus B plus C का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, tan A plus tan B plus tan C minus tan A tan B tan C upon में बेटा कितना हो जाता है, one minus tan A tan B minus tan B tan C minus tan C tan A. Okay, तो ये बच्चों आपको समझ में आया? स्क्रीनशॉट लेना है बिल्कुल ले लो बेटा, आप स्क्रीनशॉट ले लो यार, आप ही का है पक्का। बाद में क्लास देख सकते हो यार, बाद में भी दे सकते हो, आपके पास ही रहेगी क्लास तो, ठीक है, ऐसा तो है नहीं कि मैं ले जाऊंगा इस क्लास को, आप ही देखोगे।
अरे बेटा कंफ्यूजन तो होएगा ना, कितने फॉर्मूले हैं, लेकिन आपको बेटा यहाँ पे एक ही बार में क्लियर करवाई जा रही है ये सारी चीजें। ओके चलिए क्लियर बच्चों। अब यहाँ पे ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट कुछ इंपॉर्टेंट बच्चों यहाँ पे सूत्र हैं जो हमें पहले ही पता होना चाहिए। इससे भी बच्चों 22 में एक शिफ्ट में क्वेश्चन आया था जहां पे साइन 18 डिग्री के मान की जरूरत पड़ी थी। आपको पता है साइन 18 डिग्री का मान कितना होता है, रूट फाइव माइनस वन बटे में फोर। साइन 18 डिग्री, अगर मैं यहां पे बात करूं कोस 36 डिग्री, या फिर बच्चों यहां पे हम बात करें साइन 72 हो गया, साइन 36 हो गया, साइन 15 डिग्री हो गया, ये सब मान निकालने आते हैं हमें, ये सब निकालने। अरे बेटा ये S1 वगैरह ये सब वही है। S1 का मतलब एक एक को प्लस करना, S3 का मतलब तीनों का गुणा करना, S2 का मतलब दो दो का गुणा करना, tan A tan B, tan B tan C, tan C tan A. S1 का मतलब एक एक को प्लस करना, इसमें बेटा S3 का मतलब तीन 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 का गुणा करना, और S2 मतलब दो दो का गुणा करना। ओके ये सब लिखा है, निकाला भी लेते हैं, निकाल लेते हो बेटा पक्का। साइन 18 डिग्री को कैसे प्रूफ करते हैं बेटा पता है आपको? 90 थीटा बराबर नाइन सॉरी फाइव थीटा, हम यहां पे लिखते हैं बेटा फाइव थीटा बराबर फाइव थीटा बराबर 90। इसका मतलब यहां पे थीटा को हम 80 डिग्री मान लेते हैं। अब यहां पे दोनों तरफ साइन करके और फिर यहां पे फाइव को इधर ले जाते हैं, तो यहां पे बच्चों ये कितना बनता है, ये बनता है थ्री थीटा बराबर 90 माइनस टू थीटा। फिर इसको बेटा यहाँ पे सोल्व करते हैं, दोनों तरफ साइन लगा के, दोनों तरफ साइन लगा के बेटा इसको सोल्व करते हैं, साइन थ्री थीटा और साइन 90 माइनस टू थीटा, जो कि क्या बनाता है कोस टू थीटा। तो इस तरीके से इसको सोल्व करते हैं। अब बेटा ये चीजें पढ़ रखी है तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ रखी तो फॉर्मूला आना चाहिए। टेन पंद्रह डिग्री का अगर निकालना हो तो 45 माइनस तीस कर दो, 15 डिग्री का निकल जाएगा। अगर बच्चों 45 माइनस तीस कर दूंगा तो कितना निकलता है बेटा 15 डिग्री। अब यहाँ पे फॉर्मूला आ जाएगा साइन ए माइनस बी का formula, cos A minus B का फॉर्मूला, या फिर टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला। ठीक है, अगर आपको टेन पंद्रह निकालना है, साइन पंद्रह निकालना है तो साइन ले लेना दोनों तरफ। ठीक है बच्चों, क्लियर है? चलिए वेरी गुड। अब यहां पे बच्चों एक होता है ये साढ़े बाईस डिग्री का मान, टेन साढ़े बाईस डिग्री का मान, ये भी बेटा काम में आया था एक जगह, ठीक है ना, ये फॉर्मूला भी काम आया था। ये बेटा इसलिए फॉर्मूले लिख के आया हूं क्योंकि ये डायरेक्ट कहीं ना कहीं यूज होंगे, कहीं ना कहीं ये यूज होंगे। अभी फर्स्ट शिफ्ट में बेटा ये साइन 18 का भी मान पूछा था और साढ़े बाईस डिग्री का मान भी पूछा था।
ठीक है, चलें आगे बच्चों, ये आप कर लोगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर किसी को प्रूफ नहीं आता तो इसको बेटा आप ऐसे ही देख लो, ठीक है। ये बाईस, साढ़े बाईस डिग्री और ये ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोनों, ये इंपॉर्टेंट है बच्चों, और यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट है। चलिए अब आती है बेटा प्रतिबंधित त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं। मैंने आपको कहा था बेटा प्रतिबंधित त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं क्या होती है, जब आपको कुछ प्रतिबंध दे रखा हो। यदि बच्चों यहाँ पे कोण A प्लस कोण B प्लस कोण C बराबर 180 डिग्री हो, मतलब यहाँ पे ए बी सी, यहाँ पे ए बी सी त्रिभुज का कोई कोण, त्रिभुज के कोण हो, तो आपको मैं बता दूं बेटा उस कंडीशन में tan A plus tan B plus tan C, tan A plus tan B plus tan C बराबर होता है बेटा tan A tan B tan C, ये वाला आपको आता है, ठीक है। और यहाँ पे कुछ बेटा ये साइन टू ए, ये वाला याद कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है। Sine two A plus sine two B plus sine two C निकाल भी सकते हो आप, लेकिन डायरेक्ट अगर आपको पता है तो काफी क्वेश्चनों को करना काफी आसान हो जाएगा। Sine two A sine two B sine two C बराबर कितना होता है बेटा four sine A sine B sine C, ठीक है। और यही बेटा कॉस के लिए क्या बन जाता है, cos two A plus cos two B plus cos two C बराबर one minus four cos A cos B cos C. इसी तरीके से बच्चों यहाँ पे sine A plus sine B plus sine C और cos A plus cos B plus cos C. तो ये बेटा फॉर्मूले हैं, याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कभी कभार आ भी जाते हैं और कभी कभार बेटा इस पे क्वेश्चंस नहीं आते, ठीक है, इसलिए यहाँ पे इतना ज्यादा हम ध्यान नहीं देंगे। हाँ बेटा पीडीएफ आपको मिल जाएगी। अब यहाँ पे कुछ डायरेक्ट बेटा यहाँ पे कुछ फॉर्मूले हैं जिसपे क्वेश्चंस बनते हैं और इसमें से भी क्वेश्चन आया था बच्चों इस शिफ्ट में, इसमें से भी क्वेश्चन। अब बच्चे क्या करते इन्हीं चीजों को ऐसा समझते कि सर ये तो फालतू चीजें हैं, ये क्यों पढ़ा रहे हो। स्टार्टिंग वाली चीजें समझ में आई क्योंकि वो हमने हर बार पढ़ी है सर, उसको हमने दस बार पढ़ा है, इसलिए वो आ रही है हमें समझ में। ये बेटा जरूरी है, क्वेश्चन बनेंगे तो यहीं से बनेंगे, ध्यान रखना, क्वेश्चन बनेंगे तो यहीं से बनेंगे बच्चों। आपको पता होना चाहिए sine theta sine sixty minus theta sine sixty plus theta बराबर कितना होता है बेटा एक बटा। क्या बच्चों इस, इस ये क्वेश्चन आया था नहीं आया था, आप बताइए। जिन्हों बच्चों ने शिफ्टें सारी अगर पता हो आपको या क्वेश्चन आपने सोल्व करे हुए, क्या ये क्वेश्चन था या नहीं था? बिल्कुल था बेटा, ये क्वेश्चन बिल्कुल क्वेश्चन था। Sine theta sine sixty minus theta sine sixty plus theta बराबर होता है बेटा एक बटा चार साइन थ्री थीटा।
तो ये चीजें तो बच्चों हमें आनी चाहिए यार। आया था ये क्वेश्चन, आया था इसके ऊपर, पता है आपको। अब बच्चे ये छोड़ के चले जाते हैं। Cos theta cos sixty minus theta cos sixty plus theta बराबर कितना होता है बेटा, एक बटा चार कोस थ्री थीटा। तो ये तो बहुत ही सिंपल है, एक बटा चार साइन सिक्सटी। अब पता है आपको कौन सा आया था, थीटा दिया था ट्वेंटी डिग्री। आपको पता है क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन बता रहा हूं जेई 2022 का। आप बोलोगे सर इतना सिंपल दिया था क्या? जेई 2022 का क्वेश्चन था बेटा sine 20 degree, sine 40 degree, sine 60 degree और साइन 80 डिग्री। ये बेटा क्वेश्चन था आपके। अब ये तो बच्चों ये बन गया, 60 को अलग कर दूंगा साइन 60 को, बाकी कितना हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत है इसमें? 60 को अलग कर देंगे बच्चों तो क्या बन जाएगा यहाँ पे, साइन थीटा 20 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। साइन थीटा क्या आ जाएगा बेटा, 20 आ जाएगा। ओके आ, सर मेरी शिफ्ट में इवनिंग में था। लो बच्चे ने ये बोल दिया कि सर मेरी शिफ्ट में था इवनिंग में। खुशी गौर कौन है ये? हाँ खुशी कह रही है। अब बेटा ये चीजें अगर हम नहीं करेंगे तो देखो कैसे काम चलेगा। तो ये चीजें बच्चों हमें आनी चाहिए। ओके, ये बेटा कुछ टेन के लिए होता है formula, tan theta, tan sixty minus theta, tan sixty plus theta. यही सेम चीज इसके लिए भी होती है टेन के लिए। वहां पे डायरेक्ट वन बाय फोर वगैरह करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप टेन थ्री थीटा लिख सकते हो। और यही बेटा कोट के लिए होती है, यहाँ पे कोट थ्री थीटा डायरेक्ट कर सकते हो। एक और चीज बताना चाहूंगा बेटा, sine square theta, sine square sixty plus theta, sine square sixty minus theta, इसका भी बेटा फॉर्मूला होता है। ये क्वेश्चन पता है कैसे बन सकता है कि बेटा साइन स्क्वायर बीस, साइन स्क्वायर बीस, साइन स्क्वायर चालीस और साइन स्क्वायर अस्सी। अगर ये क्वेश्चन आ गया तो बच्चों के हाथ पैर फूल जाते हैं, लेकिन आपको पता है इसका मान कितना होगा, डायरेक्ट इसका मान तीन बटे दो कर सकते हो, आंसर कर सकते हो, क्योंकि यहां पे बेटा ये फॉर्मूला बन रहा है। तो ये चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चों, अगर हमें याद होगी ना, जैसे कि यहाँ पे ये तीन बटे दो मेरे शिफ्ट में था, आनंद जी कह रहे हैं कि सर मेरे शिफ्ट में भी था, तो यार मैं ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे टाइम पास करवाऊंगा, हम यहाँ पे वही चीजें करवाएंगे जो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, जो आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है वही बच्चों यहाँ पे क्वेश्चंस होंगे। मजा आ गया? तो ये बेटा यहाँ पे आपको फॉर्मूले ध्यान रखना। अभी अभी ये बताया था बेटा प्रतिबंधित सर्वसमिका tan A plus tan B plus tan C बराबर होता है बेटा tan A tan B tan C. कब होता है? जब A plus B plus C की वैल्यू किसके बराबर हो, पाई के बराबर हो। और यहां पे बच्चों अगर ये पाई बाय टू के बराबर है A plus B plus C, तो यहां पे tan A tan B plus tan B tan C plus tan C tan A, ये लिख देना बेटा अगर पाई बाय टू के बराबर हो A plus B plus C.
ठीक है ना, मतलब एंगल हाफ हो जाए, एंगल हाफ हो जाए, ध्यान रखना। ओके बच्चों, आई थिंक ये आपको क्लियर हो रहा है। पीडीएफ दे दूंगा बेटा, टेलीग्राम पे दे दूंगा, डोंट वेरी। अब बच्चों यहां पे कुछ ऐसे, ये मैं नहीं कहूंगा आपको पढ़ने के लिए, काफी कम है। अगर इसमें से पढ़ना ही है ना बेटा तो इसको पढ़ना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कभी अगर सीरीज बनेगी ना बेटा तो इस पे बन जाएगी ज्यादा से ज्यादा, तो इसको बेटा पढ़ लेना अगर पढ़ना चाहो तो। Cos theta, cos two theta, cos four theta, cos eight theta, ऐसे बेटा ये जीपी बनेगी, ठीक है ना, एंगल्स की, एंगल्स की कोण की जीपी बनेगी, कोण की जीपी। अगर कोण की जीपी बनती हुई नजर आ रही है तो बेटा यहां पे कितना हो जाएगा, साइन टू की पावर एन थीटा और यहां पे टू की पावर एन साइन थीटा। ये इतना सिंपल सा फॉर्मूला है, ठीक है। कोट ए माइनस टेन है, अब आपको पता है बेटा, ये पता था आपको cot A minus tan A कितना होता है? Cot A minus tan A बराबर होता है टू कोट ए। किसी को याद था? ऐसा भी होता है, हाँ यही होता है आनंद बेटा। हम जब करते हैं ना तो थीटा की जगह हम क्या रख देते हैं, सिक्सटी रख देते हैं, जबकि थीटा कितना रखना था, ट्वेंटी। अब ये यार अगर इसमें से हमें पता है कि दो से तीन क्वेश्चन आ रहे हैं शिफ्ट में, तो हम इनको क्यों छोड़ें। और बच्चे यहाँ पे आके क्या हो जाते हैं, बोर होने लगते हैं कि अरे यार सर ये चीजें तो हमें नहीं आती तो आप क्यों पढ़ा रहे हो। अरे बेटा इन्हीं में से क्वेश्चन आएंगे। ये शिफ्ट बाईस में क्वेश्चन आया है, आया है तो आया है, ठीक है। चलिए तो ये बच्चों क्लियर हो गया। अब यहां पे अगर हम बात करें cos theta, cos theta, cos four theta, इन सब की बात करें तो यहां से ये वाला बच्चों याद कर लेना, cot A minus tan A कितना होता है बेटा, cot A minus tan A कितना होता है जल्दी से बताइए, two cot A. Cot A plus tan A होता है बेटा टू कोसेक टू ए। ओके, हाँ ये फॉर्मूला एनसीईआरटी में नहीं है तो कोई बात नहीं, तो एनसीईआरटी थोड़ी नहीं बेटा जेई कराएगी, जेई क्लियर आपको एनसीईआरटी थोड़ी नहीं कराएगी। मैंने कब आपको कभी कहा है किसी भी बच्चे को कि बेटा तुम एनसीईआरटी पढ़ो तो तुम्हारा जेई निकल जाएगा, कहा है क्या बच्चों ये? ठीक है चलिए, ये बच्चों आपको सीरीज नहीं याद होती, इसको करने की जरूरत नहीं है, मैं नहीं बोलता हूं कभी भी बच्चों को क्योंकि इसमें से क्वेश्चन काफी कम आता है, तो ये मत करना भले आप। चलिए अब आता है बेटा त्रिकोणमितीय व्यंजकों के अधिकतम व न्यूनतम मान। आपको बेटा यहां पे त्रिकोणमितीय व्यंजक दे रखे A sine theta plus B cos theta. अगर मेरे पास यहां पे कोई फंक्शन एफ एक्स है और मुझे कहा गया है कि अधिकतम और न्यूनतम मान निकालो, तो क्या बच्चों मैं इसका अधिकतम और न्यूनतम मान निकाल सकता हूं? बहुत ही सिंपल है, minus under root A square plus B square. ठीक है, यहां पे एफ एक्स कितना हो जाएगा बेटा, under root A square plus B square. तो यहां पे बच्चों इसका जो मैक्सिमम मान होगा एफ एक्स मैक्सिमम होगा, एफ एक्स मैक्सिमम कितना होगा यहां पे बच्चा, एफ एक्स मैक्सिमम कितना हो जाएगा बेटा, under root A square plus B square. अब यहां पे बेटा A sine theta plus B cos theta हो या फिर या फिर क्या हो जाए बेटा, A sine theta plus B cos theta हो या फिर A cos theta plus B sine theta हो, कोई भी फर्क नहीं पड़ता। एफ एक्स बेटा मिनिमम यहां पे कितना हो जाएगा, एफ एक्स मिनिमम हो जाएगा माइनस का ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर। क्या बच्चों ये चीजें आ गई, आ गई पक्का, नेगेटिव से पॉजिटिव। चलिए अब बेटा 22 में दो क्वेश्चन आए थे, मैं आपको एक क्वेश्चन बताना चाहूंगा यार 22 का, अगर आप सब सुनने के लिए तैयार हैं। एक क्वेश्चन बच्चों हम यहाँ पे करेंगे, अगर आप सब रेडी हैं तो जल्दी से। मैंने करवा भी चुका हूं ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैं करवा भी चुका हूं बच्चों आपको 22 में, तो एक बार देख लेते हैं, मैं क्वेश्चन एक बार देख लूं। हाँ ये क्वेश्चन था, यदि यदि कोट अल्फा, जिस बच्चे ने नहीं देखा है वो बच्चे जरूर देख लें, सेक बीटा बराबर कितना है बेटा, माइनस का पांच बटे तीन। यहां पे यदि कोट अल्फा बराबर माइनस एक, सेक बीटा बराबर माइनस का पांच बटे तीन, जहां अल्फा, जहां बच्चों अल्फा कितना दिया है, अल्फा की वैल्यू दे रखी है पाई बाय टू से पाई, और बीटा की वैल्यू दे रखी है पाई से three pi by two. Okay, ये यहां पे दे रखा है और आपसे पूछा है कि टेन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू, तो टेन अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू निकालो, ठीक है। अब यार यहां पे बच्चों क्या हमें ये क्वेश्चंस नहीं आता, क्या हमें ये क्वेश्चंस नहीं आते, आएंगे या नहीं आएंगे जल्दी बताइए मुझे। Tan alpha plus beta, tan alpha plus beta plus ये नेगेटिव है, माइनस है या प्लस है? बच्चा कह रहा है कि सर नेगेटिव है, नेगेटिव है पक्का, देख लेता हूं, नहीं यार पॉजिटिव था बेटा। यहां पे ऑप्शन भी दे देता हूं, ए है बेटा आपके पास एक बटा सात, बी है आपके पास माइनस का एक बटा सात, सी है आपके पास एक बटा तीन और डी है माइनस का एक बटे तीन। चलिए कितने बच्चों का आंसर आ गया, कितने बच्चों का आंसर आ गया बेटा? टेन अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है tan alpha plus tan beta बटे में one minus tan alpha tan beta. अब ये फॉर्मूला बेटा और 22 का क्वेश्चन आपका हो गया।
टेन अल्फा की वैल्यू आपको पता है बेटा, कोट अल्फा, कोट अल्फा बराबर माइनस का वन है, तो टेन अल्फा बराबर भी कितना हो जाएगा, माइनस का वन, क्योंकि यहाँ पे ये सेकंड चतुर्थांश में है, ठीक है ना। ये बेटा किसमें है, द्वितीय चतुर्थांश पे, सेकंड में। अब यहाँ पे सेक बीटा, सेक बीटा बराबर माइनस का पांच बटे तीन, तो टेन बीटा की वैल्यू बेटा आपको पता है बीटा कहां पर है, बीटा है थर्ड में, और थर्ड में तो बेटा टेन का राज होता है, टेन क्या होता है यहाँ पे, पॉजिटिव होता है। अगर टेन पॉजिटिव होता है तो यहाँ पे सेक मतलब क्या होता है, कर्ण बटे आधार, कर्ण बटे आधार लंब निकाल दो तो यहाँ पे पांच पच्चीस, पच्चीस माइनस का तीन, तो यहाँ पे बेटा ये कितना हो गया, चार, लंब चार बटे तीन, यही होगा आंसर, सात बटे तीन आ गया बच्चों का, वेरी गुड यार। तो यहाँ पे बेटा टेन अल्फा माइनस का वन प्लस का फोर बाय थ्री, और यहाँ पे वन माइनस का माइनस वन, और यहाँ पे फोर बाय थ्री। तो यहां से बच्चों आपका आंसर कितना निकलेगा, तो बच्चों आंसर आ गया बाईस का, जल्दी से बताइए। तो यहां पे बच्चा कितना आया, माइनस का थ्री प्लस फोर, माइनस का थ्री प्लस फोर कितना हो गया बच्चों यहाँ पे वन बाय थ्री, और यहाँ पे कितना हो गया ये सेवन बाय थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल, वन बाय सेवन। ये बच्चों इतना सिंपल सा क्वेश्चन था। कि, कितने बच्चों का नेगेटिव आ रहा है क्या? नहीं यार बेटा पॉजिटिव आएगा, क्या कर रहे हो? तो यहाँ पे ए आएगा आंसर वन बाय सेवन, ए आएगा बिल्कुल। हाँ इस बार करवाया था ये, इसीलिए बताना चाह रहा हूं बेटा कि देखो ये क्वेश्चन ऐसे आते हैं, आपको पहचानना पड़ेगा कि कौन से क्वेश्चन सिंपल होते हैं, कौन से क्वेश्चन हार्ड होते हैं, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे एक क्वेश्चन है, ये ये भी बेटा अच्छा क्वेश्चन है। एक समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई कितनी है, आठ है। एक बेटा त्रिभुज बना हुआ है, ये क्वेश्चन भी बेटा आने के चांसेस मुझे लग रहा है इस बार, अगर किसी शिफ्ट में आ जाए तो। अब इसने कहा है कि एक बिंदु से तीन इकाई अधिक, यहां पे एक बिंदु से तीन इकाई दूरी अधिक नहीं वाले त्रिभुज के बाहर सभी बिंदुओं वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल बताइए। यहां पे बच्चों आपको पता है सिंपल सा इसने कहा है कि ये हो गया। अब यहां पे इससे तीन इकाई दूरी, ये बच्चों यहां पे ठीक है, तो यहां से बच्चों क्या हो जाएगा, ये तीन इकाई दूरी पर रहेगा। ये हमेशा कितनी दूरी होनी चाहिए, तीन इकाई की दूरी। यहां पे ये बच्चों यहां पे ध्यान रखना, ये 60 डिग्री है तो ये कितना हो जाएगा 120 डिग्री। यहां पे ये 60 डिग्री है तो यहां से बच्चों ये कितना हो गया, चलिए 120 डिग्री। और ये बेटा यहाँ पे 60 है तो यहाँ पे ये कितना हो जाएगा 120 डिग्री। चलिए, तो यहाँ पे बच्चों क्या था, ये तीन इकाई दूरी, और यहाँ पे इसकी भुजा कितनी दे रखी थी, आठ दे रखी है। आपको पता है क्षेत्रफल किसका निकालना है, क्षेत्रफल ये इस पूरे भाग का निकालना है, जो कि ये इसने कह रहा है कि तीन इकाई की दूरी पर हो। वैसे तो कभी कभी ये लंबाई कहता है, लेकिन इस बार इसने क्या पूछा है कि क्षेत्रफल निकालो। तो ये पूरे भाग का बच्चों यहाँ पे मुझे क्षेत्रफल निकालना है। क्वेश्चन कितने बच्चों को समझ में आया कि हाँ सर क्वेश्चन तो आ गया। सर दस मिनट ब्रेक दे दो। बेटा ऐसे कैसे ब्रेक दे सकता हूँ यार, आज मैंने खुद ही सुबह से कुछ नहीं खाया और शायद ब्रेक अब बच्चों यहाँ पे नहीं हो। पूरी त्रिकोणमितीय कंप्लीट कराऊंगा, या अगर आप बोर हो रहे हो तो बताओ अभी बंद कर दूं बेटा। अगर आप बोर हो रहे हो तो हम अभी बंद कर दें, जल्दी से बताइए। अगर आपको लगता है कि सर आप रहने दो, मुझे इस भाग का क्षेत्रफल निकालना है। एक समबाहु त्रिभुज था, एक समबाहु त्रिभुज की एक भुजा की लंबाई कितनी थी बेटा, आठ मीटर। एक समबाहु त्रिभुज की भुजा की लंबाई कितनी थी, आठ मीटर। तो ये बच्चों यहां पे कितना दे रखा है, आठ मीटर, ठीक है। और यहां पे बच्चों आप देखिए, इससे बोल रहा है कि तीन, तीन दूरी पर जितना भी ये क्षेत्रफल आ रहा है बेटा, ये क्षेत्रफल, हमें ये क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो यहां पे बच्चों आपको क्या करना पड़ेगा, इस जो पीले वाला, जो पीले वाले बाग की अगर मैं बात करूं तो इसका क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा, ठीक है। अब बच्चे कहेंगे सर इसका क्षेत्रफल कैसे निकालें, तो बच्चों आप, आपके पास दो तरीके, एक तो आप क्या करिए, इसकी आप भुजा निकाल के और अंदर वाले भाग का जो क्षेत्रफल, समबाहु त्रिभुज का आपको पता है कितना होता है बेटा, रूट थ्री बाय टू भुजा स्क्वायर, ठीक है। लेकिन यहां पे तरीका एक और भी है, आप इस वाले भाग का क्षेत्रफल निकालें, आप इस वाले भाग का क्षेत्रफल निकालें, आप इस वाले भाग का क्षेत्रफल निकालें, इन तीनों का क्षेत्रफल आप बिल्कुल निकाल सकते हो। यहां से बेटा ये आठ है, ये थ्री है, तो यहां पे आठ और तीन, तो एक तो बेटा आ गया एक प्लस दो प्लस तीन, ये तीनों भाग का क्षेत्रफल अगर निकालूंगा तो कितना आएगा बेटा, थ्री इंटू एट, ठीक है। तीन को आठ से गुणा करूंगा क्योंकि ये क्या बन रहा है बेटा, एक आयत बन रहा है, और यहां पे इंटू में तीन और हो जाएगा। ये तो आ गया बेटा जो हमारे पास क्या बन रहे थे, एक आयत बन रहे थे। अब इस वाले भाग का क्षेत्रफल बच्चों निकालना आता है क्या हमें? इस वाले भाग का क्षेत्रफल निकालना आता है? सर एक बार स्टार्टिंग से ये क्वेश्चन समझा दो। बेटा क्वेश्चन आपके सामने है, मतलब अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ठीक है, वेरी गुड। तो यहां पे बेटा आपके ऊपर है, आप या तो उस तरीके से भी कर सकते हो कि बाहर वाले का क्षेत्रफल निकाल के अंदर वाले में से माइनस कर दो। अब बेटा आपको मैंने बताया था, क्या बताया था कि यहां पे जब ये वाला भाग होता है ना बेटा वृत्तीय, वृत्तीय आपको थीटा दे रखा है बेटा, त्रिज्या दे रखी है, तो इसके भाग का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं, और मुझे आंसर बताइएगा बच्चों, इसका इसका आंसर बताइएगा, ओके। तो चलिए बच्चों यहां पे हमने त्रिकोणमितीय फलन पूरा कंप्लीट कर लिया। इस तरीके के क्वेश्चन, इसका आंसर आपसे आके पूछूंगा अभी मैं, ठीक है ना, अभी इसका आंसर आपसे पूछूंगा, क्योंकि हमें यहां पे और किसका क्षेत्रफल निकालना है बेटा, ये तीसरे वाले, ओ सॉरी चौथे वाले भाग का, ये पांचवें वाले और ये बेटा छठे वाले भाग का, ये तीनों के तीनों सेम होंगे। और इसके ऊपर बेटा एक और चीज समझाऊंगा अभी, बहुत ही मजा आएगा। ऐसे क्वेश्चन अगर हम करेंगे तब जाके बच्चों हम jee mains के लायक बन पाएंगे, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन बेटा कंप्लीट हो गया, इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अब ट्रिग्नोमेट्री इक्वेशंस, ओके। तो यहां पे ये क्वेश्चंस का आंसर बच्चों आप हमें बताएंगे। तो अब शाहिद सर को बुलाते हैं। वेरी गुड, एक बटा चार पाई आर स्क्वायर, बिल्कुल बेटा। जब हम किसका निकालते हैं, किसी भी इस शेप का, जो पिज्जा वाला शेप होता है बेटा, इसका क्षेत्रफल, बिल्कुल पिज्जा वाले भाग का क्षेत्रफल। तो यहां पे बेटा अगर ये थीटा है, ये आर है, तो इसका क्षेत्रफल क्या होता है ये आपको आना चाहिए, ओके।